Good morning, good morning, good morning, good morning everyone. उम्मीद करता हूं कि आप लोग चुस्त दुरुस्त और तंदुरुस्त हो, mentally and physically fit and fine. So guys, आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं जबरदस्त सेशन परम बैच, जिसमें हम लोग 350 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाने वाले हैं 10 दिन के अंदर। रोज हम लोग लाइव आएंगे दो-दो घंटे, and it's going to be, uh, uh, it's going to be very good task. बहुत मजा आने वाला है। ये अगर हम लोग अच्छे से कर ले, कंसिस्टेंटली हम लोग कर ले, तो हम CA final की प्रिपरेशन को जबरदस्त बना सकते हैं, नेक्स्ट लेवल पर लेकर जा सकते हैं। सो गाइज, uh, बहुत ज्यादा मेहनत की आप लोगों के लिए। परम क्वेश्चन बैंक बनाना, इतनी प्यारी क्वेश्चन बैंक बनाना है, उसके अंदर, uh, इतने सारे फीचर्स डालना, it takes loads and loads and loads of efforts from my side, from my team. और उसमें से भी 350 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस निकालना, और वो 350 प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इतने कम समय में आप लोगों को करवाना, कॉन्सेप्चुअली करवाना, कैसे लिखना वो सब बताना, again guys takes it's loads of efforts. तो मैं आपसे दो चीजें चाहूंगा, do share, subscribe and like this video, सब तक पहुंचाइए आप, सब तक ये पहुंचने चाहिए। दूसरे, वीडियो खत्म होने के बाद में, वीडियो खत्म होने के बाद में आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स जरूर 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 जरूर, या फिर जो लोग रिकॉर्डेड देख रहे हैं आपके प्यारे कमेंट्स डालिए। And do refer to all your juniors and all your colleagues, everyone, our content, our our lectures and books. चलिए गाइस फटाफट, वेरी इंपॉर्टेंट, कुछ बातों को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। आइए मेरे साथ में बने रहिए, साथ साथ में आप लिखते रहे, आप लिखते रहिए, ठीक है, मार्किंग करते रहिए मेरे साथ साथ में। जितना आप चलते जाएंगे उतना बढ़िया रहेगा दोस्तों। Yes, good morning, good morning, good morning everyone. Yes yes, love you all guys, love you all. Okay, आइए देखिए दोस्तों, कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको पहले बता दूं। हम लोग बहुत ज्यादा सफर कर रहे हैं। हम क्यों सफर कर रहे हैं? क्योंकि हम लाइन टू लाइन क्रैमिंग करने के लिए जा रहे हैं। मैं आप लोगों को बता दूं, जब बच्चे को मार्क्स नहीं मिलते ना, उसको ऐसा लगता है कि मुझे लाइन टू लाइन क्रैम करना चाहिए। ये सबसे बड़ा, ये सबसे बड़ा मिथ है, ये सबसे बड़ा गलतफहमी है, जिसकी वजह से वो बहुत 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 ज्यादा सफर करता है। तो दोस्तों इस बात का आप ख्याल रखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों को समझाना। इस बात का आप ख्याल रखिए कि लाइन टू लाइन क्रैमिंग हमको नहीं करनी है, ठीक है। फिर हर आंसर के लिए मैं अलग-अलग क्रैम करते जाऊंगा, इसके लिए अलग क्रैम करूंगा, उसके लिए अलग क्रैम करूंगा। प्लीज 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 दोस्तों, ऐसा भी हमको नहीं करना है, ठीक है। मैं ये पूरे सेशंस में आपको बताऊंगा। सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि कौन से क्वेश्चन में मुझे कौन सा कॉन्सेप्ट लिखना पड़ेगा।
दैट्स एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट कि कौन से क्वेश्चन में कौन सा कॉन्सेप्ट लिखना, और हम लोग इस लेक्चर में सीखे हैं कैसे उसको आइडेंटिफाई करना कि कहां पे क्या चीज लिखनी होती है। 50% बच्चे यहीं पे गलती करते, 50% बच्चे यहीं पे गलती करते। बहुत जरूरी होता है क्वेश्चन को दो बार, तीन बार, चार बार पढ़ना। बच्चे क्वेश्चंस नहीं पढ़ते, सिर्फ आंसर्स पढ़ते। क्वेश्चंस नहीं पढ़ते बच्चे, सिर्फ आंसर्स पढ़ते। क्वेश्चन को आधा अधूरा पढ़ते, एक बार पढ़ते, सिर्फ आंसर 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 को दस बार पढ़ते, क्वेश्चन को एक बार भी बराबर नहीं पढ़ते। गाइस क्वेश्चन को दो तीन बार रूल बना लीजिए, तीन बार क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है। क्वेश्चन पढ़ने की आदत होनी चाहिए। अरे भाई साहब, एग्जाम में जाके क्वेश्चन ही तो पढ़ना है, उसको इंटरप्रीट करना है, तो क्यों नहीं पढ़ते क्वेश्चन दो दो तीन तीन बार में? क्वेश्चन पढ़ने की आदत डालिए दोस्तों। कैसे उसमें से बकवास चीजों को बाजू में करना, इंपॉर्टेंट चीजों को कैसे मार्क करना, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिफ्टी परसेंट से ज्यादा बच्चे यहां पर गलती करते हैं क्योंकि उसकी प्रैक्टिस ही नहीं करते। आइए आज से हम लोग कसम खाएं कि हम लोग तीन बार क्वेश्चन को पढ़ेंगे, ठीक है। बहुत सारे, ठीक है, बहुत सारे जो सर्टिफाइड कॉपी है उसके एनालिसिस से हमको यही पता चलता है। फिर हाँ, याद रखना पड़ता है, कौन बोलता है याद नहीं रखना पड़ता है, आइडेंटिफाई करना है, याद रखना पड़ता है, लेकिन याद की पॉइंट्स रखने पड़ते हैं कि भाई मुझे चार मुद्दों को, ये पूरे लेक्चर बताऊंगा, चार मुद्दों पे मुझे फोकस करना है, पांच मुद्दों पे मुझे फोकस करना है, उसके बारे में लिखना है। बिल्कुल याद रखना पड़ता है, लाइन टू लाइन क्रैमिंग नहीं, मुद्दे सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दे कौन से, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कौन से, उस पे। और याद रखने का तरीका होता है दोस्तों, एक लॉजिकल फ्लो होता है, कभी एक कहानी होती है छोटी सी एक, ठीक है, इस फ्लो पे ध्यान दीजिए, जो शॉर्टकट दिया उसके ऊपर ध्यान दीजिए। और इसी चीज को मल्टीपल टाइम जब आप दो बार, तीन बार, चार बार करके जाते हो, तब जाके एक, तब जाके एक जबरदस्त नॉलेज बेस बनता है, कंटेंट बनता है, जिससे आप एग्जाम में जाकर फोड़ते हो। करेक्ट? आप एग्जैक्ट नहीं लिख सकते दोस्तों, प्लीज एग्जैक्ट लिखने के लिए मत जाइए, लेकिन आप मुद्दे लिख दे, एट्टी परसेंट भी लिख दे, it is very good enough, good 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 enough. और मैं आपको बता दूं, आपको सेवेंटी फाइव एट्टी परसेंट मार्क मिलते हैं किसी क्वेश्चन में, थ्योरी में से, थ्योरी के अंदर मैं बता रहा हूं, इट इज गुड, एक्सेलेंट है, ठीक है। Please word to word match करने के लिए मत जाइए, ठीक है। आपको ये जो अप्रोच आप फॉलो कर रहे हो, ठीक है, इसके ये जो अप्रोच, अब, अब नाउ लिसन, लिसन गाइस, ये जो अप्रोच आप फॉलो कर रहे हो, इससे आपको नए क्वेश्चंस और एमसीक्यू सॉल्व करने में बहुत मदद मिलेगी। नए क्वेश्चन जितने भी आएंगे उसको आप इंटरप्रेट, अगर आप ये अप्रोच से जाओगे तो आप बेहतर कर पाओगे। Line by line cramming is disaster, ना पढ़ के जल्दी होता है, ना रिवाइज होता है, ना एक दिन पहले। तो स्मार्ट स्टूडेंट बनिए। मैं जो अप्रोच ये वीडियोस में आपको बताने वाला हूं वो अप्रोच को आप फॉलो करिए दोस्तों। आइए आप आंसर में ताजमहल बनाने को मत जाइए, बच्चे पहले कुछ, ठीक है, जस्ट मिनट, बच्चे कुछ पहले, पहले कुछ आंसर्स, पहली कुछ पढ़ाई करते हैं, एकदम एज इट इज लिखने की कोशिश करते हैं, एज इट इज लिखने की कोशिश करते हैं, उसमें टाइम बहुत लग जाता है, रिसोर्सेज बहुत लग जाते हैं, ठीक है, और पता चलता है कि दस दिन के बाद हम पूरा भूल गए। मैं ऐसे बच्चों को जानता हूं दोस्तों, मैं ऐसे बच्चों को जानता हूं जिन्होंने सौ सौ, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ क्वेश्चन लिखकर प्रैक्टिस किए, क्या लेकिन एज इट इज लिखने की कोशिश की है, एज इट इज लिखने की कोशिश की है, और ये एज इट इज लिखने के चक्कर में ना वो कॉन्सेप्ट को समझ पाए, ना वो कॉन्सेप्ट को समझ पाए, ना कॉन्सेप्ट को याद कर पाए, ना समझ पाए, ना याद कर पाए। Please don't go for this, line by line के लिए मत जाइए, मर जाएंगे आप लोग। आइए, ठीक है, आज हमारे हर, हर रोज, हर रोज हमारे टारगेट के अंदर, हर रोज हमारे टारगेट के अंदर, ठीक है, अराउंड थर्टी क्वेश्चंस, थर्टी, थर्टी फाइव क्वेश्चंस रहने वाले हैं, तभी जाके दस दिन के अंदर हम पूरा कर पाएंगे चीजों को। तो आइए शुरू करते हैं हम लोग। Come on guys, come on, ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। और मैं ये परम क्वेश्चन बैंक से मैं ये करवा रहा हूं, वहां पे मार्किंग मैंने करके रखी हुई है, ठीक है। आपकी कोई क्वेश्चन अगर आप ये होगी तो आप फटाफट उसको देखकर कर पाएंगे, ये नहीं होगा आपके पास में कोई बात नहीं, आपका जो भी क्वेश्चन है कोशिश करिए, उससे जम जाए तो जमा लीजिए। नाउ सबसे पहला क्वेश्चन इस बार स्टडी मटेरियल में जबरदस्त बहुत प्यारे क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है right from chapter number one quality control में एसक्यूसी वन के ऊपर, ठीक है। पहला क्वेश्चन एप्लीकेबिलिटी ऑफ, ठीक है, आप क्वेश्चन इंटरप्रेट करिए, क्वेश्चन को रीड करने की कोशिश करिए। तो यहां पर एक बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये है कि एक कंपनी हमको फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करने का काम दे रही है, एक कंपनी हमको फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करने का काम दे रही है, और सवाल ये पूछा गया है क्या सीए फर्म को क्वालिटी, क्या सीए फर्म को इस असाइनमेंट में क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम फॉलो करना पड़ेगा क्या? Whether they will have to follow quality control system, क्या क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम उनको फॉलो करना पड़ेगा? ऑडिट का काम नहीं है, ऑडिट का काम नहीं है, कंपाइलेशन का काम मिल रहा है, प्रिपरेशन का काम मिल रहा है, क्या फॉलो करना पड़ेगा क्या? ठीक है, आइए देखिए, बड़ी प्यारी तरीके से मैंने यहाँ पे लिखा है, लेकिन मैंने लिख के भी रखा है कुछ आंसर्स में, मेरा भी जोश बहुत हाई है कुछ पहले के आंसर्स में। सबसे पहले आपको रेफरेंस देना है। सबसे पहले दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों को, सबसे पहले, आ, सबसे पहले आप लोगों को रेफरेंस रेफरेंस देना है। रेफरेंस में, ठीक है, एसक्यूसी वन, ये मैं आपको बोलूंगा कि फ्री है, समझ जाना जहां पर भी आप एस, मेरी बात सुनिए ध्यान से दोस्तों, एस क्यू सी वन और एस ए टू ट्वेंटी का रेफरेंस सब जगह पे दीजिए। इंस्टीट्यूट कुछ क्वेश्चंस, बहुत सारे जो कॉन्सेप्ट है दोनों के सेम है। एस क्यू सी वन पॉलिसीज और प्रोसीजर्स बनाने की बात करता है और एस ए टू ट्वेंटी उसको इंप्लीमेंट करने की बात करता है। मेजोरिटी पॉइंट्स दोनों के एक ही है। कभी इंस्टीट्यूट उसको एस क्यू सी वन के हिसाब से सॉल्व करता है, कभी एस ए टू ट्वेंटी, कभी दोनों को रेफर करता है। अब आप ये इतना इंडिविजुअली कोई याद नहीं रख सकता, मेरी बात को समझिए। आप एस क्यू सी वन और एस ए टू ट्वेंटी हमेशा दोनों का रेफरेंस दीजिए। सबसे पहली चीज जो आप करने वाले हो, ठीक है, ये जो पीडीएफ जो मैंने हाथ से लिखा हुआ है, जो मैंने हाथ से लिखा हुआ है वो मैं आपको दे दूंगा, वो प्रिंटेबल नहीं रहेगा। जो हाथ से लिखा हुआ मैं आपको दे दूंगा वो प्रिंटेबल नहीं रहेगा, लेकिन मैं बोलूंगा जितना मैंने हाथ से लिखा हुआ है आप भी आपके क्वेश्चन बैंक में, आप भी आपके क्वेश्चन बैंक में उसको हाथ से लिख ले। अगर आप लिख लेंगे ना दोस्तों ये, तो मैं आपको बता रहा हूं कि आप लोगों को, ठीक है, अगर आप इसको अच्छे से लिख लेंगे तो आपका भी कॉन्फिडेंस जबरदस्त बढ़ेगा। तो सबसे पहले आपको रेफरेंस देना पड़ेगा S Q C one S A two twenty, उसका पूरा नाम लिखना पड़ेगा, दोनों का पूरा नाम S Q C one S A two twenty का पूरा नाम आप लोगों को लिखना पड़ेगा। तो पहले उसका रेफरेंस दो, उसका पूरा नाम लिखो, एक एक लाइन उसके बारे में लिखो कि भाई S Q C one firm level पर क्या पॉलिसीज प्रोसीजर्स बननी चाहिए to maintain quality of the assignments, उसके बारे में बात करता है। इसी का मतलब firm level quality control system की बात करता है। फिर आप बताएंगे एस ए टू ट्वेंटी जो है वो फर्म लेवल क्वालिटी कंट्रोल्स को कैसे इंप्लीमेंट करना असाइनमेंट लेवल पर, ऑडिट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे उसकी बात करता है। एक एक लाइन लिखेंगे, आपको ये रेफरेंस देना पड़-, रेफरेंस देना पड़ेगा, उसका फुल, फुल नेम लिखना पड़ेगा और एक दो लाइन उसके बारे में आपको बतानी पड़ेगी दोस्तों। तो आपको रेफरेंस हमेशा ध्यान रखना, सबसे पहले रेफरेंस आएगा। आपके रेफरेंस में ही, आपके रेफरेंस में ही तीन चार लाइन खत्म हो जाते हैं। रेफरेंस में आपके तीन चार लाइन खत्म हो जाते हैं और बिल्कुल खत्म हो जाने दीजिए, ठीक है, और प्रॉपर हेडिंग दीजिए, रेफरेंस, रेफरेंस, उसके बाद एक लाइन छोड़ी, एस क्यू सी वन उसके बारे में लिखा, एस ए टू ट्वेंटी उसके बारे में लिखा, ठीक है। फिर इसके बाद में मेन कंटेंट, ठीक है, आप लाइन बाय लाइन याद नहीं रख सकते। अब जैसे आपको याद कर रखना है भाई, दो चीजों के बारे में हमको फोकस करना है। देखिए ये इंस्टीट्यूट का क्वेश्चन है और जो इसका आंसर था बहुत ही छोटा था, लेकिन ये आंसर के लिए, ये आंसर के लिए आपको तीन से चार मार्क नहीं मिल सकते, ये आंसर के लिए तीन से चार मार्क नहीं मिल सकते। तो मैंने इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल से कुछ और एडिशनल चीजें कवर कर ली ताकि आपको तीन से चार मार्क मिल जाए। हमने सभी स्टडी मटेरियल क्वेश्चंस में थोड़ा सा एडिशन किया है, सभी स्टडी मटेरियल के क्वेश्चंस में हम लोगों ने थोड़ा सा एडिशन किया है ताकि, ठीक है, ताकि, ताकि ये एडिशन से दोस्तों, ताकि ये एडिशन से आपको ज्यादा से ज्यादा मार्क्स मिले, तीन से चार मार्क जो क्वेश्चन है वो आपको मिल जाए। आप कंटेंट में क्या लिखोगे? कंटेंट में, कंटेंट में आप सिर्फ दो चीजों पे बात करोगे, क्वालिटी पे और रोल ऑफ थ्री थिंग्स पे। सर क्या बात करोगे आप?
आप बोलोगे सबसे पहले क्वालिटी मतलब क्या? क्वालिटी मतलब पूरा काम systematically as per law, rules, regulations और प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से होना। जब पूरा काम सिस्टमेटिकली होता है एज पर लॉ, उससे छोटे रूल्स, उससे छोटे रेगुलेशंस और प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से होता है, और आखिरी में जो रिपोर्ट बनती है वो अप्रोप्रिएट बनती है। मतलब अप्रोप्रिएट मतलब क्या? रिलायबल और रिलेवेंट बनती है। जब ये दो चीजें होती है तो उसको क्वालिटी बोलते हैं। आज के डेट में क्वालिटी रिपोर्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी stake holders, society, government, authorities, public सब हम पे भरोसा करेंगे और हमारे सर्विसेज को सीरियसली लेंगे और ठीक है हमारे ऊपर कोई केसेस नहीं होंगे। आप उसका इंपॉर्टेंस बताएंगे, आप क्वालिटी के बारे में बात करेंगे, उसका इंपॉर्टेंस बताएंगे। फिर उसके बाद में आप बताएंगे SQC one firm level, SQC one firm level quality control systems के बारे में बात करता है एंड इट इज एप्लीकेबल। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहां पे आप बताएंगे एप्लीकेबिलिटी। एसक्यूसी वन का जो फर्म लेवल क्वालिटी कंट्रोल है, it is for all assurance and related, related services, all assurance assignments, ठीक है, assurance services and all the related services. ये सबसे इंपॉर्टेंट है। जो एसक्यूसी वन बन रहा है, firm level quality control system बनाने की बात कर रहा है, वो सभी तरह के अश्योरेंस और रिलेटेड असाइनमेंट्स की बात कर रहा है। सभी तरह के, सभी तरह के, ठीक है, अश्योरेंस और रिलेटेड सर्विसेज की बात कर रहा है। एसक्यूसी वन के नाम को अगर आप देखोगे ध्यान से तो वहीं पे लिखा हुआ है कि ये क्वालिटी कंट्रोल है ऑडिट के लिए, रिव्यू के लिए और सारे रिलेटेड सर्विसेज के लिए। फिर आप बताएंगे ऐसे 220 लेकिन सिर्फ ऑडिट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के लिए है, ठीक है। इतना ही नहीं, फिर आप बताएंगे तीन रोल मैंने बोला था कि ये क्वालिटी पे फोकस करते हैं। इतना ही नहीं, कंपनीज एक्ट, कंपनीज एक्ट, उससे छोटा कोड ऑफ एथिक्स और अदर स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग भी ये बताते हैं क्वालिटी कैसे बरकरार रखनी। इतना ही नहीं, इंडिया के अंदर आपका, ठीक है, एनएफआरए है, एनएफआरए है, एनएफआरए है, उससे छोटा क्वालिटी रिव्यू बोर्ड है, उससे छोटा पीयर रिव्यू बोर्ड है। ये कंटिन्यूअस बेसिस पे रिव्यू कर करके देखते हैं कि क्वालिटी बराबर है कि नहीं, ठीक है। केस को डिस्कस करेंगे, केस पूरा डिस्कस करिए, जो क्वेश्चन में लिखा हुआ है पूरा डिस्कस करिए और आप बताएंगे, ठीक है, यस ये प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, यस ये प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट का असाइनमेंट है और इस असाइनमेंट के अंदर, इस असाइनमेंट के अंदर क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम्स को फॉलो करना पड़ेगा। एसक्यूसी वन एप्लीकेबल होगा दोस्तों, ठीक है, एसक्यूसी वन एप्लीकेबल होगा। Let's freeze guys, let's freeze, ठीक है। बहुत सिंपल सा पहला क्वेश्चन था, पहला क्वेश्चन था कि क्या कंपाइलेशन असाइनमेंट, कंपाइलेशन असाइनमेंट को firm level quality control systems को फॉलो करना पड़ेगा। तो आपके दिमाग में क्या आना चाहिए, पहले हम लोग रेफरेंस देंगे, आपके दिमाग में रेफरेंस आना चाहिए, फिर आपके दिमाग में आना चाहिए कंटेंट। मैंने बोला ये चीज के अंदर, ठीक है, कंटेंट आना चाहिए। आपके दिमाग में ऐसे ब्रॉड पॉइंट्स, आप क्वालिटी और उसकी इंपॉर्टेंस पे बात करोगे और तीन चीजों के रोल पे बात करोगे, एसक्यूसी वन, एस ए टू ट्वेंटी का रोल, ठीक है, लॉ, कोड ऑफ एथिक्स और बाकी चीजों का रोल एक एक लाइन में लिखना है, एक एक लाइन में लिखना है दोस्तों। और उसके बाद में रिव्यू मैकेनिज्म का रोल, ठीक है, ये सब मिलाकर क्वालिटी को बरकरार रखते हैं, केस को डिस्कस करेंगे। और क्या एप्लीकेबिलिटी है, hundred percent yes, hundred percent yes, applicability बिल्कुल रहेगी, ठीक है गाइस। पहला हो गया। और हम लोग एक रीजनेबल स्पीड से चलने वाले हैं, मैं कॉन्सेप्ट भी बताने वाला हूँ। रीजनेबल स्पीड से चलने वाले हम लोग, ये रीजनेबल स्पीड से चलना बहुत जरूरी है क्योंकि हमारा टारगेट है कि अराउंड थर्टी थर्टी फाइव क्वेश्चंस हम लोग करते जाइए। आई होप आपके दिमाग में पहले क्वेश्चन को लेकर एब्सोल्यूट क्लैरिटी है। हर क्वेश्चन आने के चांसेस, हर क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज्यादा है दोस्तों। आइए अब बहुत ही इंटरेस्टिंग सा केस है, बहुत इंटरेस्टिंग सा केस है। क्या होता है, एक क्लाइंट आता है, ठीक है। आइए मैं क्वेश्चन नंबर 127.100, 127.100 को कर रहा हूं। ये भी स्टडी मटेरियल से क्वेश्चन आया हुआ है दोस्तों। It, it has come from study material, study material से क्वेश्चन आया हुआ है एबीसी एंड एसोसिएट्स का। मैं आपको बता दूं कि इस क्वेश्चन की कहानी क्या है। इस क्वेश्चन की कहानी क्या है, तो एक कंपनी का प्रमोटर है, एक कंपनी, एक कंपनी का, एक कंपनी का दोस्तों प्रमोटर है, और ये प्रमोटर आता है और ऑडिट ऑफर करता है। प्रमोटर आता है और ऑडिट ऑफर करता है। हमको सीए के पॉइंट देखना है। एक चार्ट, एक सीए फर्म है, एक सीए फर्म है, ठीक है, एक सीए फर्म है, उसके अंदर एक पार्टनर है ए, उससे रिलेटेड उसका एक फ्रेंड, उसका दोस्त आता है और ऑडिट ऑफर करता है, क्लोज एसोसिएट है, फैमिली फ्रेंड है, ठीक है। तो एक दोस्त ऑडिट ऑफर कर रहा है, उसके बाद में ये जो बंदा है लेकिन जो ऑफर करता है, इसके अगेंस्ट इंक्वायरी चल रही है, रेगुलेटरी अथॉरिटीज की इंक्वायरी चल रही है, ठीक है, इंक्वायरी चल रही है। बाप रे, दाल में कुछ काला है यार, दाल में कुछ काला है, ये बंदे के अगेंस्ट लीगल केसेस चल रहे हैं, उसने कुछ नॉन कंप्लायंस, उसने कुछ, अ, अ, इलीगल एक्टिविटीज की, ये उसके अगेंस्ट केसेस चल रहे हैं। ऊपर से जो पुराना बंदा था वो रिजाइन करके चला गया, मतलब दाल में जरूर बहुत काला है। साथ में बंदा पच्चीस परसेंट ज्यादा फीस दे रहा है, भाई साहब वही काम वही सब कुछ, ट्वेंटी फाइव परसेंट ज्यादा फीस दे रहा है, जिसके पहले वो हंड्रेड लाख देता है, एक सौ पच्चीस लाख, ठीक है, सवा करोड़ देने के लिए तैयार हो चुका है। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। नाउ दिस इज, ये मैं आपको बोल रहा हूं सबसे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज मैं आप लोगों को बोल रहा हूं, ये आपको ध्यान देना है दोस्तों। इसकी वजह से पूरा आंसर बदल जा रहा है। क्वेश्चन में क्या पूछा है, functioning of the tone at the top of the firm, ठीक है, और वो बंदा जो है मिस्टर ए बोलता है कि इस असाइनमेंट को एक्सेप्ट कर दो। तो सिचुएशन ये है, सीए फर्म में जो पार्टनर बोलता है yes yes yes, go for this assignment, go for this assignment, go for this assignment, वो पगला हो गया कि ले लो इसको, ठीक है। ये जो उन्होंने बात बोली है कि what should be क्या, क्या टॉप लीडर्स क्या टॉप लीडर्स सीए फर्म के टॉप लीडर्स क्या सही काम कर रहे हैं क्या? ये सबसे बड़ा, ये सबसे बड़ा मुद्दा है। Whether leaders are doing properly, क्या उनका टोन सही है क्या, क्या वो सही काम कर रहे हैं क्या? This is the, this is the most, most important thing. इससे पूरा आंसर बदल जाता है दोस्तों। तो आप लोगों को ध्यान रखना है, जब भी वो क्वालिटी की बात, जब भी ऐसी सिचुएशन आ जाए और जब भी ऐसी सिचुएशन आ जाए और वो लीडर्स की बात करने लगे तो आंसर बदल जाएगा, आंसर चेंज हो जाएगा। अब इसका आंसर क्या होगा वो मैं आप लोगों को बताता हूं। आप अभी आपके सामने क्वेश्चन बैंक होगी, अच्छी बात है, नहीं होगी अच्छी बात है, आप ठीक है इसको फील करिए कि कैसे, क्या सिचुएशन है उसको फील करिए, उसको इमेजिन करिए और आप ये फील करिए कि अच्छा लीडर की बात की है, लीडर की बात की है, क्या करना पड़ेगा। आइए आइए दोस्तों, अब यहाँ पे, यहाँ पे क्या-क्या किया हुआ है वो भी मैंने बाजू में लिखा हुआ है, ठीक है, मुझे मजा आता है चीजों को लिखने में। अब यहाँ पे आप वापस ऐसे 220 तो फ्री है दोस्तों, ऐसे 220 के कॉन्सेप्ट लग सकते हैं, ऐसा बोलकर ही आप शुरू करना। सबसे पहले आप S Q C one, S Q C one और एस ए 220 का आप रेफरेंस देंगे, आप दोनों चीजों का रेफरेंस देंगे। रेफरेंस देने के बाद में the most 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 important thing, ठीक है, आप लोगों ने अगर पढ़ा है एस क्यू सी वन और एस ए 220, ठीक है, S Q C one S A 220 बोलते हैं कि छह एलिमेंट्स पे ध्यान दो, छह एलिमेंट्स के लिए पॉलिसीज और प्रोसीजर्स बनाओ। अगर आप छह एलिमेंट्स पे ध्यान दोगे, छह एलिमेंट्स के लिए पॉलिसी प्रोसीजर्स बनाओगे, तो यही पॉलिसी प्रोसीजर्स अपने आप आपके क्वालिटी को बरकरार रखेंगे। इसी को हम बोलते हैं क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम। छह एलिमेंट्स के बारे में सोचकर चलिए और उसमें सबसे पहला एलिमेंट है leader, the most knowledgeable person, the, generally the most knowledgeable person, most experienced person, the most powerful person, the person who is affected maximum with everything, whether it is good or bad, that is the leader. जिसका सबसे ज्यादा इंटरेस्ट है फर्म के अंदर, दैट इज द लीडर। आपको उनके बारे में बात करनी पड़ेगी, आपको उनके बारे में बात करनी पड़ेगी, आपको बताना पड़ेगा यस एस क्यू सी वन बोलता है कि आपको leadership is a very important element, उसके सबसे पहले उसके लिए पॉलिसीज और प्रोसीजर्स आपको वहां पे बताना पड़ेगा। यस, क्या बताना पड़ेगा आपको, सबसे पहले बताना पड़ेगा यस एस क्यू सी वन बोलता है पॉलिसीज और प्रोसीजर्स बनानी चाहिए फॉर क्वालिटी, और उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है पॉलिसीज और प्रोसीजर्स बनानी चाहिए, पॉलिसीज और प्रोसीजर्स बनानी चाहिए, ठीक है, जिसमें लीडर जिम्मे, पॉलिसी और प्रोसीजर बनानी चाहिए, लीडर जिम्मेदारी ले क्वालिटी को मेंटेन करने की, पूरे फर्म में क्वालिटी कल्चर, ये पूरा नए स्टडी मटेरियल के हिसाब से दोस्तों, it is completely as per new study material, आपका जो नया स्टडी मटेरियल है उसके हिसाब से आप सबसे पहले बताएंगे यस पॉइंट नंबर वन, फर्म के अंदर पॉलिसीज और प्रोसीजर्स होनी चाहिए फॉर मेंटेनिंग क्वालिटी, उसके अंदर पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स होनी चाहिए जिसमें leaders should take responsibility of maintaining quality and they ensure पूरे फर्म के अंदर एक पॉजिटिव कल्चर हो क्वालिटी का। हर चीज काम करने में, जब हर काम करने में क्वालिटी को इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है, जो लोग क्वालिटी का काम करते हैं उनको रिस्पेक्ट किया जाता है, रिवॉर्ड किया जाता है, जो नहीं करते उनको पनिश किया जाता है। फिर आप बताएंगे इसकी अल्टीमेट रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी जो फर्म के, जो फर्म के सीईओ है या फिर मैनेजिंग पार्टनर्स है। अगर सीईओ है तो सीईओ, मैनेजिंग पार्टनर्स कि यस मैं जिम्मेदारी उठाता हूं, मैं जिम्मेदारी उठाऊंगा कि फर्म के अंदर जितने भी अश्योरेंस और रिलेटेड सर्विसेज चल रहे हैं सब में, सब में क्वालिटी वर्क हो, ठीक है। ऑपरेशनल जिम्मेदारी कमेटी बनानी पड़ेगी, कमेटी बनानी पड़ेगी और ऑपरेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी कुछ अच्छे एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस नॉलेजेबल लोगों को देनी पड़ेगी। इसके बारे में आप बात करोगे, यस पॉलिसीज और प्रोसीजर्स बनाने पड़ेंगे, ठीक है, लीडरशिप को लेकर भी उसके अंदर जिम्मेदारी उठानी पड़ेगी, ऑपरेशनल जिम्मेदारी लोगों को देनी पड़ेगी। फिर अप्रोच क्या होना चाहिए इसको इंप्लीमेंट करने का, priority of quality over commercial aspects, सब जगह पे बोलना पड़ेगा। प्रायोरिटी हर जगह पे, पूरे फर्म में सोचते वक्त, पूरे फर्म में सोचते वक्त, ठीक है, सिर्फ रेवेन्यू कितना आ रहा है, प्रॉफिट्स कितने लग रहे हैं, कॉस्ट कितना लग रहा है, बस इस पे ध्यान नहीं होना चाहिए, क्वालिटी पे भी, क्वालिटी को ज्यादा इंपॉर्टेंस देना चाहिए कि भाई काम बराबर हो रहा है ना, रिपोर्ट अच्छे से बन रही है ना, रिलायबल रिपोर्ट्स आपको बनाना पड़ेगा। जब भी आप मैनेजमेंट या एम्प्लॉयज के रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज आप डिफाइन करो, ठीक है, रेवेन्यू टारगेट्स के साथ साथ में प्रायोरिटी पे क्वालिटी टारगेट्स, क्वालिटी टारगेट्स भी आप सेट करिए, क्वालिटी के बारे में बताइए, लोगों के प्रमोशंस बोनसेस आप क्वालिटी के ऊपर भी डिपेंडेंट रखिए और उतने रिसोर्स भी एलोकेट करिए क्वालिटी के लिए, ठीक है। क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम बनाने के लिए रिसोर्सेस को आप एलोकेट करिए, क्वालिटी बरकरार रखने के रिसोर्सेस भी आप लगाइए। आपने सिर्फ सेल्स एग्जीक्यूटिव लगा दिए काम लाने, सेल्स एग्जीक्यूटिव बस आप लोगों को बोल रहे हैं काम लेकर आओ, ऐसा मत करिए, क्वालिटी के लिए भी रिसोर्सेस को आप डेडिकेट करिए, ठीक है। दोस्तों मैं रिवाइज कराऊंगा, ध्यान से सुन लीजिए। आप सबके नोट्स में अगर आप टाइटेनियम बुक यूज कर रहे हैं, टाइटेनियम बुक यूज कर रहे हैं तो वहां पर भी ये है, देखिए टाइटेनियम का रेफरेंस यहाँ पे दिया हुआ है कि टाइटेनियम में कौन से एग्जैक्टली कॉन्सेप्ट की मैं बात कर रहा हूं उसका रेफरेंस दिया हुआ है। सेम पॉइंट्स आपको वहां पे मिलेंगे, आपकी जो भी बुक होगी लीडरशिप के अंदर सेम पॉइंट्स आप लोगों को मिलेंगे। अगर आप स्टडी मटेरियल यूज करें तो स्टडी मटेरियल के बारे में आप स्टडी मटेरियल में आपको मिलेंगे। फिर आपको बताना है, बहुत सारे बच्चे सिर्फ ये इससे आंसर कर देंगे जो कि गलत हो जाएगा। फिर आपको बताना है असाइनमेंट, हर, हर असाइनमेंट एक्सेप्ट करने से पहले एक्सेप्टेंस एंड कंटिन्यूएंस के बारे में सोचना चाहिए। नया असाइनमेंट लेना कि नहीं, पुराना असाइनमेंट कंटिन्यू करना कि नहीं, उसके बारे में सोचना होगा दोस्तों। इसमें एक चीज सामने वाले के बारे में सोचनी पड़ती है, इंटीग्रिटी। सामने वाला जो, अ, प्रमोटर, जो प्रमोटर है, जो ओनर है, जो शेयर होल्डर है, वो लोग, वो लोग इंटीग्रिटी वाले लोग हैं ना, की मैनेजमेंट पर्सन इंटीग्रिटी वाले लोग हैं ना। फिर खुद के बारे में सोचना पड़ता है दो बात, मेरे पास कॉम्पिटेंस है कि ये इंडस्ट्री का ऑडिट करने के लिए, क्या मेरी टीम एथिकल और इंडिपेंडेंट रह पाएगी पूरे असाइनमेंट में, एक एक लाइन में आपको समझाना पड़ता है। और फिर सिग्निफिकेंट मैटर्स, क्या बड़ी बातें हुई पिछले साल या फिर इस साल अभी, सिग्निफिकेंट मैटर्स, इनसे हमको कुछ समझ में आ रहा है क्या, लोगों के इंटीग्रिटी के बारे में, हमारे कॉम्पिटेंस के बारे में, एथिकल और इंडिपेंडेंस के बारे में, वो भी आप समझिए, ठीक है। तो आपको ये कंटेंट देना था, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी। अब बच्चा अगर यही मिस कर जाएगा, फिर से एक बार, फिर से एक बार ध्यान सुनिए, ध्यान सुनिए दोस्तों, क्वेश्चन के अंदर आखिरी में, क्वेश्चन के अंदर आखिरी में है कि टोन एट द टॉप बराबर है क्या, टोन एट द टॉप बराबर है क्या, इसका मतलब लीडर्स बराबर काम कर रहे हैं क्या। Leadership is the most important thing जिसके बारे में हमको बात करना पड़ेगा, हमको बोलना पड़ेगा। यस, पॉलिसीज और प्रोसीजर चाहिए, क्वालिटी और प्रॉपर पॉलिसी और प्रोसीजर्स होनी चाहिए with respect to leaders, their roles and responsibility, ठीक है। अल्टीमेट रिस्पॉन्सिबिलिटी किसने नहीं चाहिए, ऑपरेशनल किसने, उसके बारे में बोलेंगे। और अप्रोच क्या फॉलो करेंगे, लीडर समझाएंगे। क्वालिटी ओवर कमर्शियल एस्पेक्ट के बारे में आपको बात करना पड़ेगा, मैनेजमेंट और, अ, एम्प्लॉयज के रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में बात करना पड़ेगा, रिसोर्स एलोकेशन सेल्स के साथ साथ में क्वालिटी के ऊपर भी दीजिए। तो आप पॉलिसीज और प्रोसेस चाहिए उसके बारे में बात करेंगे, जिम्मेदारी कौन उठाएगा उसके बारे में बात करेंगे, जिम्मेदारी उठाने के बाद लोग अप्रोच क्या फॉलो करेंगे, लोग अप्रोच क्या फॉलो करेंगे क्वालिटी के लिए, उसके बारे में आप बात करोगे। तीन मुद्दों के बारे में आप बात करोगे। आपने लिखना चाहिए ये बातें, ये बातें आपने लिखना चाहिए। ये मैं पीडीएफ भी आपको दूंगा, ठीक है, प्रिंटेबल नहीं रहे, प्रिंटेबल नहीं रह पाएगी दोस्तों वो, तो आपको सिर्फ देखकर उसको लिखना पड़ेगा। तीन बातों के बारे में आपको फोकस करना पड़ेगा। एक्सेप्टेंस एंड कंटिन्यूअस के बारे में भी आपको दो तीन लाइन में बताना पड़ेगा। केस डिस्कशन आप बताएंगे। यहां पे सबसे पहले इंडिपेंडेंस इश्यूज है, अपना दोस्त है, पार्टनर का दोस्त, पार्टनर का बहुत फैमिली फ्रेंड है, दोस्त है, एथिक्स और इंडिपेंडेंस इश्यूज है, उसके ऊपर बहुत सारे लीगल केसेस चल रहे हैं। रिसेंट बंदा रिजाइन करके गया है, रिजाइन करके गया है, सामने वाले के इंटीग्रिटी इश्यूज है, ठीक है, और वो 25% ज्यादा फीस दे रहा है, कमर्शियल, ठीक है, कमर्शियल एस्पेक्ट बहुत ज्यादा, कमर्शियल एस्पेक्ट बहुत ज्यादा है, एज कमर्शियल एस्पेक्ट बहुत ज्यादा है, ठीक है, वो अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहा है जिससे क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज हो सकता है, ठीक है। ये सारे मुद्दे, ये सारे मुद्दे अगर रिजॉल्व नहीं होते, ठीक है, सारे मुद्दों को रिजॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है, किसी और पार्टनर, किसी और पार्टनर को काम देना, हम देखना पड़ेगा किसी और पार्टनर, कोई और बंदा काम कर पाएगा क्या, क्या उसके इंटीग्रिटी के इश्यू सॉल्व हो रहे हैं, क्या जस्टिफाई कर पा रहा है कि वो ऑनेस्ट बंदा है और कुछ गलतियां हुई, क्या वो जस्टिफाई कर पा रहा है, करेक्ट। कमर्शियल वो प्राइस क्यों बढ़ा, वो भी जस्टिफाई कर पा रहा है, तभी एक्सेप्ट करे, नहीं तो एक्सेप्ट ही नहीं करना, एक्सेप्ट ही नहीं करना। लेट्स फ्रीज गाइस दोस्तों, let's freeze, let's freeze, let's freeze, ठीक है।
पहला क्वेश्चन था, क्या कंपाइलेशन को लगता है? Yes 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 yes, compilation को लगता है। आप क्वालिटी और तीन चीजों पे ध्यान देते हैं। दूसरा क्वेश्चन था लीडर को लेकर, ठीक है, आप लीडर के बारे में बताएंगे, आप लीडर के पॉलिसीज प्रोसेस के बारे में बताएंगे, जिम्मेदारी कौन लेगा उसके बारे में बताएंगे, अप्रोच के बारे में बताएंगे, एक्सेप्टेंस एंड कंटिन्यूएंस के बारे में आप बताएंगे, एक्सेप्टेंस एंड कंटिन्यूएंस के बारे में बताएंगे। और यहाँ पे आप पूरे केस को फिर से डिस्कस करेंगे और आप बोलेंगे जब तक सारे इश्यूज रिजॉल्व नहीं होते हमने एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए, we should not accept this assignment, blunder हो जाएगा, ब्लंडर हो जाएगा, पुअर क्वालिटी रिपोर्ट दे देंगे, फंस जाएगी सीए फर्म। ऐसा नहीं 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 करना चाहिए। गाइज ये ऑल टुगेदर नया क्वेश्चन है, ये ऑल टुगेदर नया क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पहले कभी नहीं था। बड़े प्यारे प्यारे क्वेश्चंस, बहुत ही ठीक है, बड़े प्यारे, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्यारे क्वेश्चंस ये लोग लेकर आए हैं। आइए दोस्तों देखिए, एक अभी इस सेशन के अंदर एक फील एक फील लीजिए, ओके इस तरह का क्वेश्चन है, मुझे इस तरह सोचना था। पहले क्वेश्चन के बारे में फील लीजिए, फिर मोटा मोटी आंसर के बारे में फील लीजिए, ओके मुझे लीडरशिप के ऊपर ये तीन पॉइंट पे फोकस करना था, ग्रेट। अभी से, अभी से इस मोमेंट से एक एक पॉइंट को रटने मत जाइए, एक क्वेश्चन का फील लीजिए और आंसर का फील लीजिए, आंसर की जो आत्मा है उसका फील लीजिए कि भाई किस चीज पे मुझे फोकस करना था, मुझे लीडरशिप के बारे में बात करनी थी और मुझे एक्सेप्टेंस एंड कंटिन्यूएंस के बारे में बात करनी थी, वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी। जब आप आंसर लिखते हैं दोस्तों तो आपको रेफरेंस, आपको जितना आप आंसर में हेडिंग देते जाओगे, रेफरेंस एक बॉक्स देना, एक लाइन छोड़ना, एसक्यूसी वन उसके बारे में लिखना, लाइन छोड़ के। अगर आप हेडिंग देते हो ना, अगर आप हेडिंग देते हैं दोस्तों तो तीन लाइन आपके कंज्यूम हो जाते हैं। देखिए मैं बिक-, मैं बता रहा हूं आपको, लेंथ का इंपैक्ट पड़ता है, मैंने बहुत सारे पेपर देखे, लेंथ का इंपैक्ट पड़ता है और हेडिंग का इंपैक्ट पड़ता है। अगर आपने हेडिंग बड़ी प्यारी दी है ना, बंदा बहुत सी बार अंदर की बातें भी नहीं पढ़ता। रेफरेंस आपने लिखा, ठीक है, न्यूमेरिकल वन आपने रोमन वन दिया, जैसे मैंने लिखा हुआ रेफरेंस, एक लाइन छोड़ के आपने एसक्यूसी वन लिखा, फिर एक लाइन छोड़ के एसक्यूसी वन के बारे में लिखा, एक लाइन छोड़ के ऐसे टू ट्वेंटी लिखा, उसके बारे में आप लोगों ने लिखा, फिर आपने, फिर आप, आप कॉन्सेप्ट के ऊपर गए, कॉन्सेप्ट के ऊपर आपने, कॉन्सेप्ट के ऊपर आपने लीडरशिप के बारे में एक एक पॉइंट लिखकर, एक एक हेडिंग देकर आपने उसके अंदर लीडरशिप के बारे में बात किया, एक्सेप्टेंस एंड कंटिन्यूएंस के बारे में बात किया, केस डिस्कशन के बारे में बात किया, कंक्लूजन के बारे में बात किया। दोस्तों दो पेज आराम से भर जाते हैं। अगर आपने दो पेज भर दिए सही तरीके से, मैं आपको बता रहा हूं कि आपको 60-70% मार्क्स तो इजीली मिल सकते हैं। यहां पे हम चूक जाते हैं, ठीक है। और मैं बता रहा हूं ऑडिट में लेंथ का इंपैक्ट पड़ता है दोस्तों, तो लेंथ, ठीक है, अरे सर क्या बात कर रहे हो, CA final लेंथ, अरे भाई ह्यूमन साइकोलॉजी है, लेंथ का इंपैक्ट पड़ता है, भाग देखिए। चलिए दोस्तों फटाफट हम लोग क्वेश्चन कर चुके हैं, बड़े प्यारे प्यारे दो क्वेश्चन कर चुके हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये तो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बहुत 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 ही ज्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है।
ठीक है, क्या क्वेश्चन है आइए, क्या क्वेश्चन है आइए देखिए क्या क्वेश्चन है इसमें। What is the question? Question ऐसा है कि एक सीए फर्म, ठीक है, एक सीए फर्म को अपॉइंट किया गया, एक सीए फर्म है, एक सीए फर्म है, एक सीए फर्म को अपॉइंट किया गया कि बेटा जाइए, आ, बेटा जाइए और आप, ठीक है, स्टॉक ऑडिट करिए दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट। आपको जाकर क्या करना है, स्टॉक ऑडिट। एक सीए फर्म को बोला कि आप जाके स्टॉक ऑडिट करिए, गो फॉर स्टॉक ऑडिट। अब स्टॉक ऑडिट के लिए गया इनका बंदा, ठीक है, बैंक ने बैंक ने अपॉइंट किया सीए फर्म, सीए फर्म के पॉइंट ऑफ सोचिए, हमको अपॉइंट किया, हमने एक बंदे को बोला जा स्टॉक ऑडिट कर ले। बंदा स्टॉक ऑडिट करने के लिए क्या, बंदा क्या बोलता है, बंदा क्या बोलता है सामने क्लाइंट को, मैं तेरे को स्टॉक ऑडिट की क्लीन रिपोर्ट दूंगा, मैं उसमें लिख कर दूंगा तेरे पास सही में इतना स्टॉक है, सही में तूने सही में तेरे पास इतना स्टॉक है, सही में तेरे पास में इतना डेटर है, तू बैंक को जितना बोलता सही में उतना है, मैं तेरी क्लीन स्टॉक ऑडिट रिपोर्ट दूंगा, लेकिन तू एक काम कर, तेरा स्टैट्यूटरी ऑडिट मुझे दे दे। मतलब हमारा बंदा जाकर, हमारा बंदा जाकर, हमारा बंदा जाकर सामने वाले को ब्लैकमेल करने लगा है कि तेरे को क्लीन रिपोर्ट चाहिए तो तेरे को स्टैट्यूटरी ऑडिट देना पड़ेगा, तेरे को अगर क्लीन रिपोर्ट चाहिए तो तेरे को तेरा स्टैट्यूटरी ऑडिट हमको देना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, जब तक सीए एक्ट की बात नहीं की जाए, जब तक सीए एक्ट की बात नहीं की जाए, जब तक सीए एक्ट की बात ना करे, जब तक प्रोफेशनल एथिक्स की बात ना करे, ठीक है, प्रोफेशनल एथिक्स की बात ना करे, तब तक आप प्लीज सीए एक्ट को मत लगाइए, प्रोफेशनल एथिक्स को मत लगाइए। अब ऐसे सिचुएशन में यहां पे उन्हें बोला हुआ है, ठीक है, how does it reflect upon, आप बताइए क्या फर्म के, फर्म का बंदा ऐसी हरकतें कर रहा है, फर्म का बंदा ऐसी हरकतें कर रहा है, आप बताइए कि फर्म में क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम है ना? मैं आपको बता रहा हूं, आप ये जो क्वेश्चंस है ना, इसको आपका टेस्ट मत समझिए, ये जितने भी क्वेश्चंस मैं डिस्कस कर रहा हूं इसको टेस्ट मत समझिए, बहुत गलत होगा। ये नॉलेज गेनिंग एक्टिविटी है, ये नॉलेज गेनिंग एक्टिविटी, ये नॉलेज गेनिंग एक्टिविटी है दोस्तों, ध्यान रखिए। क्यू एंड ए सॉल्व करना, क्यू एंड ए सॉल्व करना यहां पर it is not a testing activity, it is a knowledge gaining activity. अगर आपने एक बार किया रहा तो वेरी हाई प्रोबेबिलिटी कि आप एग्जाम में भी इसको क्रैक करेंगे, ठीक है। अब इसलिए एक बार ये नॉलेज गेनिंग एक्टिविटी ऐसा लेकर चलिए। यहां पर, यहां पे अब हमारे क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम में एक मैंने आपको बोला कि क्वालिटी के अंदर हमको छह एलिमेंट्स पे ध्यान देना पड़ता है, उसमें से एक एलिमेंट लीडर होता है, हम लोग बात कर चुके हैं। एक उसमें एलिमेंट होता है कि टीम एथिकल और इंडिपेंडेंट होनी चाहिए, टीम एथिकल और इंडिपेंडेंट होनी चाहिए, ठीक है, एथिकल और इंडिपेंडेंट होनी चाहिए। अब ये क्वेश्चन था एथिकल और इंडिपेंडेंट होना चाहिए उसके ऊपर। दोस्तों ये क्वेश्चन था कि टीम एथिकल और इंडिपेंडेंट होनी चाहिए, एथिकल और इंडिपेंडेंट होनी चाहिए, इसके ऊपर ये पूरा फोकस था दोस्तों, ठीक है। आइए, ठीक है, यहां पे मैंने बाजू में कुछ लिखा हुआ नहीं है, हम इसके ऊपर ही चलेंगे। लेट्स सी गाइस, लेट्स सी, तो आपको पहले आपको बताना है एस क्यू सी वन, मैं बता रहा हूँ एस क्यू सी वन के साथ में एस ए टू ट्वेंटी का रेफरेंस मुफ्त। पहले आप रेफरेंस देंगे S Q C one, S A two twenty का आप नाम लिखेंगे, उसका फुल पूरा लिखेंगे, एक एक लाइन में उसके बारे में बताएंगे। फिर आप बताएंगे कि यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट लग रहा है दोस्तों, दैट इज एथिकल रिक्वायरमेंट्स, कि हमारे ऑडिट के जो सीए फर्म है, जो सीए फर्म है उसके अंदर जो लोग हैं वो लोग एथिकल होने चाहिए और इंडिपेंडेंट होने चाहिए। उसमें आप बताओगे फर्म के अंदर क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम के अंदर सबसे one of the most important thing is policies procedures होनी चाहिए ताकि जो फर्म के लोग हो वो एथिकल और इंडिपेंडेंट हो। तो सबसे पहले आप बताएंगे कि फर्म के अंदर पॉलिसीज और प्रोसीजर्स होनी चाहिए to keep people ethical, to guide people how to be ethical and independent. फिर आप बताएंगे एथिकल होना मतलब क्या? एथिकल होना मतलब, एथिकल होना मतलब पांच फंडामेंटल प्रिंसिपल्स को फॉलो करना। बचपन से पढ़ रहे पांच फंडामेंटल प्रिंसिपल्स को फॉलो करना। अगर आप शॉर्टकट चाहते हैं तो ऑफिस ऑफ सीबीआई, ठीक है, या फिर सीबीआई ऑफिस। अगर आप शॉर्टकट चाहते हो तो ठीक है, अगर चाहते हो तो, अगर आपको ऐसे याद होते हैं तो फिर तो मैं तो बोलता हूँ पांच फंडामेंटल प्रिंसिपल्स आप बताएंगे। Confidentiality, competence, professional competence and due care, behaviour, professional behaviour, integrity, O for objectivity. ये पांच फंडामेंटल प्रिंसिपल्स आते हैं। फर्म के अंदर पॉलिसीज और प्रोसीजर्स होनी चाहिए ताकि लोग ये पांच फंडामेंटल प्रिंसिपल्स को समझे और उसके हिसाब से काम करे, डिसीजंस ले, अपना काम एग्जीक्यूट करे। फिर आप बताएंगे लोग इंडिपेंडेंट भी होने चाहिए। इंडिपेंडेंट मतलब they should not be dependent, dependent नहीं होने चाहिए उनके, they should not be dependent financial, personally, financially, ठीक है, बिजनेस वाइज, लीगली डिपेंडेंट नहीं होने चाहिए क्लाइंट के ऊपर। अब यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यहां पे मैकेनिज्म होनी चाहिए फर्म के अंदर, मैकेनिज्म, फर्म के अंदर मैकेनिज्म होनी चाहिए। Exist for engagement part to provide relevant information about client engagement and for personnel to notify the firm to the threats of independence. Listen guys, अब सबसे पहले आप बताएंगे ये पॉलिसीज और प्रोसीजर होनी चाहिए, उसके अंदर क्या पॉलिसीज और प्रोसीजर होनी चाहिए वो आप बताएंगे। बहुत सिंपल सी बात है, ठीक है, ऐसी पॉलिसीज और प्रोसीजर्स होनी चाहिए कि रेगुलर बेसिस पे, रेगुलर बेसिस पे इंफॉर्मेशन कलेक्ट, बहुत इंपॉर्टेंट है। सिंपल सिंपल तीन बातें, रेगुलर बेस पे इंफॉर्मेशन कलेक्ट होनी चाहिए पूरे फर्म से, पूरे फर्म से, टीम से इंफॉर्मेशन कलेक्ट होनी चाहिए लोगों से कि भाई उनके पास में, उनके पास में कितनी शेयर होल्डिंग है, कितने फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस है, क्या बिजनेस रिलेशंस है, क्या लीगल रिलेशंस है, क्या पर्सनल रिलेशंस है, इन सब के बारे में ढेर सारी जानकारी इकट्ठी करनी चाहिए रेगुलर बेसिस पे। रेगुलर बेसिस पे इंफॉर्मेशन कलेक्ट होना चाहिए, उसका इवैल्यूएशन होना चाहिए। क्या फंडामेंटल प्रिंसिपल से कहीं पे कॉम्प्रोमाइज है क्या, इंडिपेंडेंस के पॉलिसीज प्रिंसिपल्स से कहीं पे कॉम्प्रोमाइज है क्या, कॉम्प्रोमाइज है क्या, इवैल्यूएट होना चाहिए। कोई थ्रेट है क्या, क्या कोई ऐसी सिचुएशन है जो दबाव क्रिएट कर रही है, प्रेशर क्रिएट कर रही है, थ्रेट है क्या, उसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट होनी चाहिए, इंफॉर्मेशन कलेक्ट होनी चाहिए, उसके लिए एक्शंस लेने चाहिए। और हमारे जो फर्म के पार्टनर्स है, लीडर्स है, उनको पता होना चाहिए कि कौन से कौन से असाइनमेंट में क्या चल रहा है। ये मैकेनिज्म की आप बात करेंगे, रेगुलर बेसिस पे इंफॉर्मेशन का कलेक्ट होना, उसके बाद में उसका इवैल्यूएशन होना, इवैल्यूएशन के बाद में उसमें एक्शन लेना, बहुत सिंपल चीज है। और फर्म के लीडर्स को पता होनी चाहिए, सारे बड़े मुद्दे, बड़े इश्यूज उनको पता होने चाहिए, और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। एसक्यूसी 1 के हिसाब से फर्म के अंदर जितने भी एम्प्लॉइज है, जितने भी पर्सन है, सबने एनुअल रिटर्न कंफर्मेशन देना चाहिए कि मैं सभी लोगों को सूचित करना चाहता हूं कि मैं पूरे साल भर एक इंडिपेंडेंट व्यक्ति था, ना मेरे किसी क्लाइंट के साथ में पर्सनल रिलेशन थे, ना बिजनेस रिलेशन थे, ना फाइनेंशियल रिलेशन थे, ना लीगल रिलेशन थे, ना मैंने किसी से कोई गिफ्ट एक्सेप्ट किया, ना मैंने कहीं पे कोई कॉम्प्रोमाइज किया। मैं इस बात को अश्योर करना चाहता हूं, I want to assure everyone. इससे, इससे लोग, उस, इससे लोगों के अंदर का एथिक्स और इंडिपेंडेंस और भी बेहतर होता है, ठीक है, क्योंकि उनको पता है कल जाए कुछ गलत हुआ तो ये मुझे ये कंफर्मेशन दिखाकर मुझे पनिश करेंगे। केस का डिस्कशन होना चाहिए और कंक्लूजन, आपका एम्प्लॉय ऐसी जाके हरकतें कर रहा है, ये अनएथिकल एक्टिविटी है। आपका एम्प्लॉयज ऐसी हरकतें कर रहा है, अनएथिकल एक्टिविटीज है, इसका मतलब फर्म के अंदर पॉलिसीज और प्रोसीजर्स वीक है, पॉलिसीज और प्रोसीजर्स वीक है to maintain ethics and independence. इसका मतलब वीक है, उस बंदे को पता नहीं है, करेक्ट, उस बंदे को पता नहीं है। इट इज, uh, हम लोग डेफिनेटली फर्म को ये बोलेंगे कि आपके अंदर के क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम को इंप्रूव करिए, एथिक्स और इंडिपेंडेंस के कंप्लायंस को इंप्रूव करिए और ऐसे कुछ ऑफर्स मत करिए। Let's freeze, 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 let's guys, guys let's freeze, ठीक है। चलिए दोस्तों फटाफट ध्यान देंगे हम लोग। यहाँ पे आपको बताना था, यहाँ पे सबसे पहला कि एसक्यूसी वन टू ट्वेंटी एप्लीकेबल है, फिर आपको बताना था एथिक्स पे आपको बात करनी थी, आपको बात करनी थी एथिक्स पे, आपको बोलना चाहिए यस पॉलिसीज प्रोसेस होनी चाहिए, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स को प्रोटेक्ट करना चाहिए, इंडिपेंडेंस को प्रोटेक्ट करना चाहिए, ठीक है, इंडिपेंडेंस को प्रोटेक्ट करना चाहिए। फिर मैकेनिज्म होनी चाहिए जिसमें इंफॉर्मेशन आ सके, उसका इवैल्यूएशन हो सके, उस पर एक्शन ले सके, एनुअल कंफर्मेशंस लेनी चाहिए, ये होना चाहिए। ये साफ-साफ दिखाता है कि फर्म के अंदर ये बातें नहीं है, फर्म के अंदर ये बातें नहीं है, ये आपको बताना पड़ेगा। कम ऑन गाइस फटाफट। पहला क्वेश्चन था आपका कंपाइलेशन को लगेगा, यस। दूसरा क्वेश्चन था लीडर्स पे ध्यान दो। तीसरा क्वेश्चन था फर्म के अंदर एथिक्स, फर्म के अंदर एथिक्स, एथिक्स की कमी है, एथिकल पॉलिसीज और प्रिंसिपल्स की कमी है, एथिकल रिक्वायरमेंट्स की कमी थी, उस पे फोकस करता है, वो आपको बात लिखनी थी। I hope you are loving it, enjoying it guys. और मैं जानता हूँ थोड़ा सा, मैं जानता हूँ थोड़ा सा हम लोग फास्ट चलेंगे, लेकिन फास्ट चलना जरूरी है दोस्तों। आइए आइए, अगर आपको कोई भी सजेशन लगता है कि सर ये करते हैं ना, वो करते हैं ना, स्पीड कम करते हैं, स्पीड बढ़ाते हैं, आप कमेंट में डाल के मुझे बताइएगा, कहीं पर भी आपको ऐसा लगता है तो। Now it's a beautiful question, beautiful beautiful beautiful, what a beautiful question, बहुत ही जबरदस्त, ठीक है।
आपको पता है कि, अ, एक्सक्यूज क्वालिटी कंट्रोल में हमको छह एलिमेंट्स पे ध्यान देना पड़ता है, छह एलिमेंट्स में ध्यान देना पड़ता है, ठीक है। उसमें से एक एलिमेंट होता है एंगेजमेंट परफॉर्मेंस, कि एंगेजमेंट अच्छे से परफॉर्म करो, इनिशियली डायरेक्शन दो, फिर सुपरविजन, फिर रिव्यू, और उसमें रिव्यू में एक आता है EQCR, engagement quality control review. आप लोगों को इसका मतलब पता होगा। जब एक नॉन टीम मेंबर, जब एक नॉन टीम मेंबर आकर देखता है सब काम बराबर हुआ है ना, सब कुछ बराबर हुआ है ना, सब कुछ बराबर च-, पूरा असाइनमेंट बराबर चल रहा है ना, ये आकर देखता है, उसको हम लोग EQCR बोलते हैं, ठीक है। एक लिस्टेड कंपनी है। अब कितना प्यारा क्वेश्चन दोस्तों, इतना प्यारा है, आज तक कभी नहीं था ये क्वेश्चन, आज तक कभी नहीं था ये क्वेश्चन, इतना प्यारा क्वेश्चन इंस्टीट्यूट ने बनाया, बहुत ही प्यारा। I am in love with such kind of questions. यहां पे पूछा है कि जो एंगेजमेंट क्वालिटी कंट्रोल रिव्यूअर है, क्या हम उससे कंसल्टेशन ले सकते हैं क्या? Can we take consultation from him? क्या मैं उससे बातचीत करके उसकी एडवाइजरी, कंसल्टेंट क्या होते हैं? कंसल्टेंट वो लोग होते हैं जो एडवाइजरी देते हैं, ठीक है, वो एडवाइजरी देते हैं। क्या हम वो काम, क्या एक रिव्यूअर वो काम कर सकता है? मैं आपको बता रहा हूं, मैक्सिमम बच्चे no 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 लिख देंगे, गलत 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 हो जाएगा। आइए उसका आंसर क्या बनेगा, उसका आंसर क्या बनेगा? मैंने आपको बताया, आप इस पे बस अभी फोकस करते जाइए। आप इसका आंसर क्या बनेगा दोस्तों? सबसे पहले आप रेफरेंस देंगे, ठीक है, सबसे पहले, बिल्कुल सही बात है, सबसे पहले आप रेफरेंस, सबसे पहले देखो मैं आपको बोल रहा हूँ क्वेश्चन की आत्मा और आंसर की आत्मा को फील करना है, फिर हम उसको पॉलिशिंग करेंगे। आत्मा फील हो जाए ना तो बात बन जाएगी, आत्मा फील होनी चाहिए। तो सबसे पहले आप बताएंगे, रेफरेंस देंगे, रेफरेंस के बाद कंटेंट पे आएंगे और उसमें आप बताएंगे let's discuss who can become reviewer. Yes, reviewer कौन, ये हु कैन बिकम रिव्यूअर और रिव्यूअर क्या काम कर सकता है इसके ऊपर तो आपको बताना है। सबसे पहले तो रिव्यूअर कौन होना चाहिए। रिव्यूअर एक चार्टर्ड अकाउंटेंट। देखिए ये जो आंसर है बड़ा प्यारा, आप अगर मुझ पे ट्रस्ट करते हैं ये आंसर आप लिखोगे, ब्यूटीफुल आंसर आपको मिलेंगे, पूरे मार्क्स आपको मिलेंगे, ठीक है। और मैंने बोला हर आंसर के लिए अलग से याद मत रखिए, आपके कॉन्सेप्ट बुक से ये सारी चीजें उठाई हुई है, हर मेरे टाइटेनियम कॉन्सेप्ट बुक के अंदर ये चीजें हैं, सभी कॉन्सेप्ट बुक में चीजें होगी। आपको बात करनी है कि भाई साहब एक रिव्यूअर जनरली एक चार्टर्ड अकाउंट होता है, या तो फर्म का पार्टनर, या वो पार्टनर लेवल का बंदा हो सकता है, एम्प्लॉय भी हो सकता है, फर्म के अंदर का बंदा भी हो सकता है, फर्म के बाहर का भी बंदा हो सकता है। वो ऐसा बंदा होना चाहिए जो टी-, जो टीम मेंबर ना हो, जो असाइनमेंट में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा हो, कोई काम नहीं कर रहा हो। बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज, the most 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 important thing, क्या वो कंसल्टेशन अलाउड है क्या? यस, कंसल्टेशन इज अलाउड, बिल्कुल अलाउड है। एक रिव्यूअर कंसल्टेशन का काम कर सकता है, वो असाइनमेंट को पढ़ रहा है, समझ रहा है, नॉलेजेबल व्यक्ति, एक्सपीरियंस व्यक्ति है, वो कंसल्टेशन दे सकता है, एडवाइजरी दे सकता है, वो बता सकता है कि पर्टिकुलर सिचुएशन में क्या करना चाहिए। यस गाइस, Yes, he can give consultation, लेकिन इतना ज्यादा कंसल्टेशन ना दे, इतना ज्यादा कंसल्टेशन ना दे कि वो पूरे असाइनमेंट में इन्वॉल्व हो जाए और उसकी ऑब्जेक्टिविटी कॉम्प्रोमाइज हो जाए, उनका, उसका अनबायसनेस कॉम्प्रोमाइज हो जाए, इतना इन्वॉल्वमेंट ना करे। एक लिमिटेड लेवल की कंसल्टेशन दे सकता है, बिल्कुल दे सकता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स, ये आत्मा है, लिमिटेड लेवल का कंसल्टेशन दे सकता है, ठीक है। लेकिन अगर ये सिग्निफिकेंट वो कर दे, अगर वो सिग्निफिकेंट कंसल्टेशन कर दे तो सब्सटीट्यूशन करना पड़ेगा। What a beautiful concept, substitution करना पड़ेगा, या तो आपको रिव्यूअर को चेंज कर देना पड़ेगा या फिर आपको कंसल्टेशन किसी और से लेना पड़ेगा अगर वो सिग्निफिकेंट हो जाए। ये आत्मा है आंसर की। तो आपको केस डिस्कस करना था, आपको बताना था, था yes consultation is possible provided limited level का कंसल्टेशन हो, उसकी जो एलिजिबिलिटी और ऑब्जेक्टिविटी इंपैक्ट ना डाले, ज्यादा हो गया तो सब्सटीट्यूशन कर दो। तो गाइस बहुत सिंपल था। आत्मा क्या थी, देखो रेफरेंस बहुत कॉमन है, केस डिस्कशन कंक्लूजन। आत्मा ये थी कि आपको reviewer who can become engagement quality control reviewer, उस पर आपको बात करनी थी। आपको बात करनी थी कि हु आर क्वालिफाइड, उनका इन्वॉल्वमेंट कैसा होना चाहिए, और कंसल्टेशन जो मुद्दे की बात है, कंसल्टेशन के ऊपर आपको बात करनी थी। आपको माना था बिल्कुल it is allowed, consultation is allowed, लेकिन एक लिमिटेड तरह का कंसल्टेशन होना चाहिए। सिग्निफिकेंट अगर हो जाए तो आपको सब्सटीट्यूट करना पड़ेगा, या तो रिव्यूअर सब्सटीट्यूट कर दीजिए, ठीक है, या तो आप रिव्यूअर सब्सटीट्यूट कर दीजिए, या तो आप रिव्यूअर को सब्सटीट्यूट कर दीजिए, या तो आप कंसल्टेंट को सब्सटीट्यूट कर दीजिए। दोनों में से एक को आपको सब्सटीट्यूट करना पड़ेगा दोस्तों। लवली क्वेश्चन, लवली, एक एक क्वेश्चन इतना प्यारा है, इतना प्यारा है कि आपकी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी और बढ़ जाएगी। आइए दोस्तों, बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट था, ठीक है। देखिए ये क्वेश्चन, ये स्पीड में रखना जरूरी है ताकि ये लेक्चर्स आप बार-बार देख सको, बार-बार इस चीज को आप फील कर सको, ठीक है। किसी का लॉगिन अभी नहीं हो रहा है, कोई बात नहीं, मैं ऐसे भी ये पीडीएफ अभी तक मैंने डाला नहीं है, ये पीडीएफ मैंने डाला नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो, आ, ये पीडीएफ तो मैं डाला नहीं है, ऐसे भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सामने दिखते जा रहे हैं। आइए नाउ यहां पर भी अब आइए सोच, देखिए कितना मजेदार बात है, कितनी मजेदार बात है। आइए देखिए, ऐसा इतने बार आपको देखते मिलेगा। यहां पे मैं आपको बता रहा हूं, क्वेश्चन आया था मई 19 आरटीपी में और फिर वहां से आया नवंबर 19 एग्जाम में, इतनी बार हुआ है। और बच्चे बोलते कभी-कभी नए क्वेश्चन, अरे भाई जितने भी ट्रिकी क्वेश्चंस, जितने भी ट्रिकी क्वेश्चंस, अजीबोगरीब क्वेश्चंस होते हैं, उसमें से 90% क्वेश्चन पहले किसी ना किसी एमटीपी आरटीपी में आते हैं और वहां एग्जाम आते हैं और वहां से आते हैं। अपनी परम question bank covers every damn thing, every damn thing properly, ठीक है। पहले मई 19 आरटीपी में था, फिर नवंबर 19 एग्जाम में, और इतनी जगह आपको होते हुए दिखेगा। आइए अब इसके अंदर क्या हो रहा है, एक क्लाइंट आता है वापस, प्रोस्पेक्टिव क्लाइंट, उसके अगेंस्ट केसेस चल रहे हैं, ठीक है, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का केसेस चल रहा है उसके ऊपर।
उसके अगेंस्ट, उसके अगेंस्ट केसेस चल रहे हैं, बहुत पैसा मिल रहा है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का बहुत सारा, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की रेड है कि ये गड़बड़ कर रहा है, ये गड़बड़ कर रहा है बंदा, बोगस कैपिटल गेन जनरेट कर रहा है, करेक्ट। और तो दो डिपार्टमेंट्स उसके ऊपर केस का, वो बंदा आता है और हमको फीस ऑफर करता है। What are the factors to be evaluated if he wants to take up the engagement? Now listen, मैं आपको बता दूं, जो इसके पहले का क्वेश्चन और ये क्वेश्चन का 90% पोर्शन सेम है। सिर्फ वहां पे पूछा था what should be tone at the top, वहां पे टोन एट द टॉप की बात की थी, लीडर की बात की थी, और यहाँ पे फैक्टर्स की बात कर रहे हैं, आंसर बदल गया। बस यही तो गेम है। 90% बच्चे अगर कम स्कोर करते यही रीजन होता है, आइडेंटिफाई नहीं करते कि कौन से इसमें क्या लिखना है, ठीक है। यहाँ पे गेम ही हो गया फैक्टर्स टू बी इवैल्यूएटेड। आपको बात करनी थी, आपको बात करनी दोस्तों फैक्टर्स टू बी इवैल्यूएटेड, उसके ऊपर आपको बात करनी थी, ठीक है। कौन से फैक्टर्स इवैल्यूएट करने चाहिए उसके ऊपर आपको बात करनी थी। और ये फैक्टर्स जो बात कर रहे हैं वो इंटीग्रिटी, सामने वाला बंदा इंटीग्रिटी वाला बंदा है कि नहीं, इस पे बस ये आत्मा वो फील करो बॉस। यहां पर भी जो क्लाइंट आया था, यहां पर भी जो क्लाइंट आया था ना, वो क्लाइंट इतना बढ़िया नहीं था। आइए दोस्तों, आपको क्या-क्या बात करनी थी मैं आपको बता रहा हूं। आपको रेफरेंस देना था और आपको बात करनी थी कि यस, किसी भी असाइनमेंट में कोई भी असाइनमेंट जब ऑफर होता है, एक्सेप्ट करे या ना करे, कंटिन्यू करना, ये परफॉर्म करना मैंडेटरी है। और उसमें सबसे बड़ा मुद्दा है, सबसे बड़ा मुद्दा है इंटीग्रिटी, सबसे बड़ा मुद्दा है इंटीग्रिटी। जो प्रमोटर्स है, जो ओन, जो ओन प्रमोटर्स है, जो ओनर्स है, जो शेयर होल्डर्स है, की मैनेजमेंट पर्सन है, क्या वो इंटीग्रिटी वाले लोग हैं, ऑनेस्ट लोग हैं, सच्चे लोग हैं, भरोसेमंद लोग हैं, उन पे विश्वास कर सकते नहीं कर सकते, वो सबसे इंपॉर्टेंट। और उसका शॉर्टकट दिया है दोस्तों, सर की इंटीग्रिटी। <laughs> शॉर्टकट है सर की इंटीग्रिटी, सर की इंटीग्रिटी, सर की इंटीग्रिटी। नाउ लिसन, ध्यान देंगे। S stand for scope and legality. ये पॉइंट्स को आपको, अगर आपको जज करना है सामने की इंटीग्रिटी, आप देखिए स्कोप एंड लीगैलिटी। स्कोप मतलब क्या, ठीक है, रेंज ऑफ एक्टिविटीज जो हम ऑडिट में परफॉर्म, जितना भी काम हम लोग कर रहे हैं, रेंज ऑफ एक्टिविटीज हम जो परफॉर्म करते हैं उसको बोलते हैं स्कोप, ठीक है, उसको बोलते हैं स्कोप। इसका मतलब होता है दो चीजें, हम क्या चेक, कितनी चीजें चेक कर रहे हैं और कैसे चेक कर रहे हैं, what we check and how we check, उसको स्कोप बोलते हैं। आपको ये देखना है कि सामने वाला लिमिटेशन ऑफ स्कोप डाल रहा है क्या, हमको काम करने से रोक रहा है क्या। अगर काम करने से रोक रहा है मतलब दाल में कुछ काला है, सामने वाले बंदे की इंटीग्रिटी में प्रॉब्लम हो सकता है। फिर आपको देखना है स्कोप एंड लीगैलिटी, क्या सामने वाला इलीगल एक्टिविटीज कर रहा है क्या, मनी लॉन्ड्रिंग, क्रिमिनल एक्टिविटीज ऐसा कुछ कर रहा है, तो सामने वाले में कुछ गड़बड़ खोट हो सकती है। फिर आपको देखना है कि उसका अकाउंटिंग की तरफ एटीट्यूड क्या है, क्या सामने वाला बंदा accounting process, financial statement preparation पे को इंपॉर्टेंस देता है कि नहीं देता है। अगर नहीं देता है, उसको तोड़ने मरोड़ने की बात करता है, बकवास बोलता है, कुछ भी कर सकते हैं ऐसा बोल रहा है, ठीक है, तो फिर इंटीग्रिटी में प्रॉब्लम हो सकता है। फीस, अगर फीस को बहुत कम रखने की कोशिश कर रहा है ताकि हम ज्यादा रिसोर्सेस नहीं लगा सके, हम ज्यादा काम नहीं कर सके, मतलब इंटीग्रिटी में प्रॉब्लम है। रीजन देखिए, सिर्फ हम नए हैं इसलिए उसने हमको अपॉइंट किया है, हम कहीं से क्लोज रिलेशन में आते हैं इसलिए उसने हमको अपॉइंट किया है, अगर ये रीजन है तो वापस इंटीग्रिटी में प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। मार्केट में आइडेंटिटी क्या है, प्रमो आइडेंटिटी क्या है, प्रमोटर्स, ओनर्स, ठीक है, लोग इनको, इनकी मार्केट में रेपुटेशन क्या है, क्या ये, क्या ये झूठे लोग कहलाते हैं, ये धोखेबाज कहलाते हैं, ठीक है, ये बहुत गलत काम करने वाले कहलाते हैं, तो फिर इंटीग्रिटी में इशू है दोस्तों। ऑपरेशन, इनको चलाता कौन है, इनका फैमिली चलाता है कि प्रोफेशनल चलाते हैं? फैमिली नौ सीखे लोग इनको चलाते हैं, कुछ इतना पढ़े लिखे नहीं है, नॉलेजेबल लोग नहीं है, इंटीग्रिटी में प्रॉब्लम हो सकता है दोस्तों। इनका नेचर ऑफ ऑपरेशन बेवकूफ बनाने का काम है, बेवकूफ बनाने का काम है, सिर्फ लेबल चेंज करते लोगों को बेवकूफ बनाते, बिजनेस प्रैक्टिसेस भी बेवकूफ बनाने का है, इनके ऑपरेशन से बेकार है, तो इंटीग्रिटी में प्रॉब्लम है। सर की integrity, scope and legality, accounting attitude and fees concern, reasons and integrity. देखिए आपको चार बातों को ध्यान रखना है, जानबूझ के मैंने पॉइंट्स क्लब करके लिखे, आप एग्जाम में उसको अलग-अलग लिख सकते हो, लेकिन याद रखने के लिए बहुत अच्छा है ये। आपको स्कोप एंड लीगैलिटी पे बात करना है, accounting attitude, fees and concern पे बात करना है, रीजंस, ये पूरे मैंने टाइटेनियम बुक से उठाए, टाइटेनियम बुक्स के अंदर जो शॉर्टकट है वहां से उठाए। आपको केस डिस्कस करना है, आपको केस डिस्कस करना है और आपको बोलना है, ठीक है भाई साहब ये बंदे में प्रॉब्लम है, ये बंदा मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व हो सकता है, ये क्रिमिनल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हो सकता है, उसकी इंटीग्रिटी में प्रॉब्लम है, don't accept the assignment. Lovely, देखो कितना प्यारे तरीके से आंसर बदल गया। आपको इंटीग्रिटी के फैक्टर्स पे बात करनी थी, you will have to talk about the integrity factors. Acceptance and continuance के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है इंटीग्रिटी, उसके बारे में आपको बात करनी थी। गाइस ये जो नॉलेज आपको मिल रहा है इसको बहुत पॉजिटिवली, इसको बहुत पॉजिटिवली एब्जॉर्ब करो, ठीक है, बहुत पॉजिटिवली। वाह, यू हैव टू एंजॉय, क्या क्वेश्चन था, ठीक है। दो तरह के बच्चे रहेंगे यहाँ पे, ठीक है, दो तरह के बच्चे रहेंगे यहाँ पे, दो तरह के बच्चे रहेंगे। एक बच्चा ऐसा रहेगा जो क्या क्वेश्चन, क्या क्वेश्चन है, मजा आ गया, एंजॉइंग द प्रोसेस, वाओ क्या आंसर है, फैक्टर्स को ऐसे सर की इंटीग्रिटी, मजा आ गया, मैं आंसर ऐसे लूंगा, वाह क्या क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया। ये बच्चे क्वेश्चन को एंजॉय, ये बच्चे क्वेश्चन को एंजॉय करेंगे, ये बच्चे शॉर्टकट को एंजॉय करेंगे, ये जो आंसर लिखा हुआ है उसको एंजॉय करेंगे, अपनी पढ़ाई हो रही है उसको एंजॉय करेंगे, और एंजॉय करते करते पढ़ेंगे, मजे से पढ़ते रहेंगे, ठीक है। बैक ऑफ द माइंड बोलना पड़ता है, I am enjoying the process, I am enjoying the process, I am enjoying the process, बहुत मजा आ रहा है। और कुछ बच्चे रहेंगे, हे भगवान ऐसे क्वेश्चन आ गए, कैसे मैं इसको सॉल्व करूंगा, क्या होगा मेरा, मेरे को तो कुछ याद नहीं आ रहा है, कैसे होगा, मेरे को बहुत टेंशन आ गया, अब मैं क्या करूं, ठीक है, मैं पागल हो रहा हूं। ऐसे बच्चे रहेंगे, इनका कुछ नहीं हो सकता, इनका कुछ नहीं हो सकता, कुछ नहीं हो सकता। जो लोग प्रोसेस को एंजॉय करेंगे वो लोग तोड़ फोड़ करेंगे। आइए दोस्तों, बड़ा प्यारा कॉन्सेप्ट था, इसके पहले का बड़ा प्यारा कॉन्सेप्ट था आपके who can be, who can be, क्या एक रिव्यूअर कंसल्टेशन दे सकता है, इतना लवली क्वेश्चन था, आपको क्या बताऊं। और इसके बाद में इंटीग्रिटी वाला, ये भी बड़ा प्यारा क्वेश्चन था सर की इंटीग्रिटी, क्या शॉर्टकट था, मजा आ गया। आइए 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 आइए, देखिए हम स्लो डाउन नहीं करेंगे दोस्तों, ठीक है। मेरा रेगुलर क्लास, मेरा रेगुलर क्लास होता है 120 घंटे का, उसमें 100 घंटे का कॉन्सेप्ट होता है, 20 घंटे का आपका क्यू एंड डिस्कशन होता है, सुपर 40 क्लास होता है। मेरे को सुपर 40 क्लास नहीं लेना है यहाँ पे, और मुझे ऐसी चीज बनानी है जो बार बार आप रिपीट कर सको, बार बार आप देख सको। 3 बार देख के जाना ये वीडियोस, और अगर आप स्पीड में देखेंगे तो 3 बार जरूर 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 हो जाएगा। 3 बार आपको देख कर जाना है, 3 बार आपको ये वीडियोस को देख कर जाना है, तो आपके दिमाग में छप जाएँगी चीजें, ठीक है, आपके दिमाग में चीजें छप जाएँगी, ठीक है। Now you have to enjoy the process दोस्तों, कम ऑन भाई साहब। नवंबर 23 मॉक का क्वेश्चन है, नवंबर 23 मॉक का क्वेश्चन दोस्तों, नवंबर 23 मॉक, और क्या क्वेश्चन है वापस, क्या क्वेश्चन है, एकदम प्यारा क्वेश्चन है। एक रिव्यूअर को अपॉइंट किया है, एक रिव्यूअर को अपॉइंट किया है, ठीक है, एक रिव्यूअर है उनको अपॉइंट किया है, और उसी, अ, एक रिव्यूअर है उनको अपॉइंट किया है, अ, जिस सिटी में एक लिस्टेड कंपनी है, एक लिस्टेड कंपनी, आप लोगों को पता नहीं होगा तो मैं बता दूँ, लिस्टेड कंपनी में आगे आने वाला कॉन्सेप्ट, लिस्टेड कंपनी में engagement quality control review mandatory होता है, ठीक है। तो एक लिस्ट, एक लिस्टेड कंप-, एक लिस्टेड कंपनी है, और, अ, ये लिस्टेड कंपनी का इन्होंने रिव्यूअर अपॉइंट किया है, अपनी जान पहचान, अपनी जान पहचान का की बंदी है, उनको अपॉइंट कर लिया, उसी शह-, शहर में रहती है। इसने क्या किया है, ठीक है, सिर्फ टिक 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 कुछ तो भी टिकिंग यस नो, उसने एक चेकलिस्ट ली एंगेजमेंट रिव्यू की, ऑनलाइन एक चेकलिस्ट डाउनलोड की, यस नो यस नो लिख दिया, एक चेकलिस्ट भर दी है, ठीक है। और उसके अलावा और भी उसके डॉक्यूमेंट में कुछ नहीं नजर आ रहा है। क्या whether she can be held guilty of professional misconduct, confuse मत हो जाना दोस्तों, कंफ्यूज मत हो जाना, सीए एक्ट मत लगा देना, सीए एक्ट मत लगा देना दोस्तों, ठीक है, please don't apply CA act. मैं आपको बता रहा हूं ये जो सेशन चल रहा है ये नॉलेज गेनिंग सेशन है, पूरे इसके अंदर रिव्यू की बात की है, ईक्यूसीआर की बात की है, ईक्यूसीआर की बात की तो आपके दिमाग में एसक्यूसी, एसक्यूसी 1 और एसए 220 आना चाहिए दोस्तों, ठीक है। आपके 6 एलिमेंट्स है, उसमें एक एलिमेंट है एंगेजमेंट परफॉर्मेंस, और एंगेजमेंट परफॉर्मेंस के अंदर आता है engagement quality control review, EQCR आता है। अब आपको क्या बात, अच्छा अब यहाँ पे हमारे हाथ, हमारे टीम से भी गलती हुई है, ये गलत है, ये आंसर यहाँ पे मिसप्रिंट हुआ है, ये आंसर यहाँ पे मिसप्रिंट हुआ है, कोई बात नहीं, ठीक है। बड़े-बड़े देशों में छोटी-छोटी बातें होती रहती है सेनोरिटा, ठीक है। आइए यहाँ पे वापस रेफरेंस देना था, मुद्दे की बात, हु कैन बी, बस वापस वही बात, हु कैन बी रिव्यूअर। एक रिव्यूअर एक चार्टर्ड अकाउंटेंट होना चाहिए, वो पार्टनर भी हो सकता है, एम्प्लॉय भी हो सकता है, फर्म के अंदर भी फर्म के बाहर भी, उसका कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होना चाहिए। उसने पार्टिसिपेट, उसने the person should not be a team member, person should not be a team member, should not, person should not participate in the audit, ठीक है, शुड नॉट पार्टिसिपेट, उसने डायरेक्टली कोई काम नहीं करना चाहिए। छोटी मोटी कंसल्टेशन चलती है, हम ऊपर पढ़कर आए।
लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है कि सामने वाला बंदा sufficient and appropriate experience and authority, सामने वाले बंदे के पास में sufficient appropriate expertise, experience, expertise होनी चाहिए, ठीक है। देखो जो मुद्दा बंदा आता है तो क्या करता है वो, देख सबसे पहले आता है, बहुत सिंपल देखता है EQCR कि सारे सिग्निफिकेंट मैटर्स, सारे बड़े बड़े मुद्दे टीम ने बराबर काम किया, जितने भी सिग्निफिकेंट जजमेंट लिए ऑडिट करते वक्त इन्होंने जितने भी जजमेंट्स बनाए, इन्होंने ऑडिट रिस्क कितनी होनी चाहिए जजमेंट बनाया, मटेरियलिटी लेवल कितनी होनी चाहिए जजमेंट बनाया, ठीक है, कंट्रोल से भरोसा करना क्या जजमेंट, सारे जजमेंट बराबर बनाए ना। रिव्यू करता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑडिट रिपोर्ट बराबर है ना और कंक्लूजन्स बराबर ना। रिव्यूअर आके चार काम करता है, दो सिग्निफिकेंट काम करता है, सिग्निफिकेंट मैटर्स को देखता है, सिग्निफिकेंट जजमेंट को देखता है, फिर दो आखिरी के काम करता है, रिव्यू करता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑडिट रिपोर्ट और कंक्लूजन्स बराबर है ना, इनके जो ओपिनियन दे रहे हैं वो बराबर है ना, उस पर फोकस करता है, ठीक है। दो सिग्निफिकेंट चीजें जो आखिरी, दो आखिरी की चीजें, ऐसे याद रखिए। तो पहले आपको बताना था, ठीक है, पहले आपको बताना था कि रिव्यूअर कौन बन सकता है, हु कैन बिकम रिव्यूअर, और उसके अंदर एक मुद्दे की बात, ऐसा बंदा हो जिसके पास में सफिशिएंट एक्सपर्टीज, सफिशिएंट एक्सपीरियंस और अथॉरिटी हो, सफिशिएंट एक्सपीरियंस और अथॉरिटी हो चार चीजें करने के लिए, ठीक है। मैंने आपको बोला वर्ड टू वर्ड मैच, आपके जो कॉन्सेप्ट बुक है वहां से, ठीक है, जनरली वहां से भी आप चीजों को मैच कर सकते हैं। इसको आप, मैं जो बोला जो लिखा हुआ है वो भी मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। अभी आप आत्मा को फील करते चलिए, फिर आप बताएंगे कि लिस्टेड कंपनी के लिए, लिस्टेड कंपनी के लिए और, और एक चीज बोला है लिस्टेड कंपनी के लिए। अच्छा मैं आपको एक बता दूं, हमारे जो स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग है ना, ठीक है, ठीक है, अगर मैं स्टैंडर्ड्स, स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग की अगर मैं बात करूं, हमारे जो स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग है, हमारे स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग बहुत बड़े दोस्तों, विकराल है, बहुत बड़े। उसमें से कुछ चीजें हमारे स्टडी मटेरियल में है, कुछ चीजें, कुछ चीजें हमारे स्टडी मटेरियल में है, कुछ चीजें क्वेश्चंस में पूछी गई है। बहुत सी बार एक नई चीज आती है, बहुत सी बार एक नई चीज आती है। जैसे मैं आपको बता दूं, ये क्वेश्चन नवंबर 23 मॉक का है। ये जो डिस्कशन है, ये डिस्कशन आपके मॉड्यूल में है ही नहीं, ये डिस्कशन आपके मॉड्यूल में है ही नहीं। पहली बार उन्होंने इस कॉन्सेप्ट को उतारा है, पहली बार उन्होंने इस कॉन्सेप्ट को उतारा, सीधा मॉक टेस्ट पे में उतारा है। मैं आपको बताता हूँ, आपके एक स्टडी मटेरियल के कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है, उसके अलावा एमटीपी आरटीपी में जो पूछा हुआ है वो इंपॉर्टेंट, सीधा वहां पर आ रहा है। लिस्टेड कंपनी बोला है कि सामने वाले पास टेक्निकल एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस होना चाहिए, वो इंड-, वो इंडस्ट्री का नॉलेज होना चाहिए, वो बिजनेस का नॉलेज होना चाहिए, उसको लगने वाले फॉर्मेट का नॉलेज होना चाहिए, एफआरएफ का नॉलेज होना चाहिए, ठीक है, टेक्निकल एक्सपर्टीज एक्सपीरियंस होना चाहिए। इनफैक्ट इतना नॉलेज होना चाहिए कि वो खुद एक एंगेजमेंट पार्टनर बन सके उस असाइनमेंट का, इतना नॉलेज होना चाहिए कि वो खुद वो असाइनमेंट कर सके। क्वेश्चन में साफ-साफ लिखा हुआ है, उसने कभी लिस्टेड कंपनी का ऑडिट नहीं किया, कभी लिस्टेड कंपनी का ऑडिट नहीं किया। तो आपको बताना था हु कैन बिकम रिव्यूअर, उसमें एक्सपीरियंस और नॉलेज का क्या इंपॉर्टेंस है, लिस्टेड कंपनी में एक्सपीर-, एक्सपीर-, एक्सपर्टीज और एक्सपीरियंस का क्या इंपॉर्टेंस है, वो आपको बताना था। डॉक्यूमेंट करना पड़ता है, ठीक है, ऊपर से रिव्यूअर को डॉक्यूमेंटेशन करना पड़ता है, ठीक है, कि भाई ये पूरा काम फर्म के पॉलिसीज और प्रोसीजर्स, फर्म के क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम को फॉलो करके पूरा काम किया गया ना। लिखना पड़ता है कि मैंने सब कुछ देख लिया, I am not aware about unresolved issues. इसी का मतलब होता है मेरे हिसाब से सारे इश्यूज रिजॉल्व हो चुके हैं, लेकिन निगेटिव तरीके से बोलते हैं। जितना मैंने इनका चेकिंग किया उसमें मुझे समझ में आया कि there are no unresolved issues. मेरे हिसाब से सिग्निफिकेंट जजमेंट्स और कंक्लूजन अप्रोच, ये सब लिखना पड़ता है डॉक्यूमेंट्स में, लिखना पड़ता है। फर्म की पॉलिसीज प्रोसीजर्स के हिसाब से काम हुआ ना, सारे there are no अन, ठीक है, not aware about unresolved issues, कोई अनरिजॉल्व्ड इश्यूज नहीं है ना। आखिरी में जजमेंट्स और कंक्लूजन बराबर थे ना, इसके बारे में लिखना पड़ता है। फिर आप कंक्लूजन में बोलेंगे साफ साफ नजर आ रहा है कोई टेक्निकल एक्सपर्टीज नहीं है, वो एंगेजमेंट पार्टनर नहीं बन सकते, डॉक्यूमेंटेशन नहीं है, प्रॉपर काम नहीं है, ठीक है, दोनों का डिफॉल्ट है। जिस एंगेजमेंट पार्टनर ने ऐसे रिव्यूअर को अपॉइंट किया उसका भी डिफॉल्ट है, और रिव्यूअर ने काम बराबर नहीं किया, उसने असाइनमेंट एक्सेप्ट किया, उसका भी डिफॉल्ट है। Both are at fault. What a lovely question guys, ठीक है, व्हाट अ लवली क्वेश्चन, क्या मजेदार क्वेश्चन है, मजेदार क्वेश्चन है। एक नौ सीखिए को, एक नौ सीखिए को रिव्यूअर बना डाला, EQCR बना डाला लिस्टेड कंपनी में, नौ सीखिए को, ये उसकी आत्मा है क्वेश्चन की। और आंसर में आपको बताना है कि रिव्यूअर कितना होनहार, बुद्धिमान, शक्तिमान होना चाहिए, लिस्टेड कंपनी में कैसा होना चाहिए और उसने डॉक्यूमेंटेशन कैसा करना चाहिए। आपकी आत्मा, आंसर की आत्मा में दो चीजों पे आपको फोकस करना है। रिव्यूअर कैसा हो, जब आप ऐसे मुद्दे पकड़ने लगो ना तब आप हिट हो रहे हो। अगर आप एक एक वर्ड पकड़ रहे हो, क्रैमिंग कर रहे हो, तो आप मर रहे हो, ना अंडरस्टैंडिंग बनेगी ना आंसर बनेगा। मुद्दा ये था रिव्यूअर कैसा होना चाहिए और डॉक्यूमेंटेशन कैसा होना चाहिए, रिव्यूअर कैसा होना चाहिए और डॉक्यूमेंटेशन कैसा होना चाहिए, दोनों पे, दोनों पे ये लोगों ने गड़बड़ कर दी है, दोनों चीजों पे इन लोगों ने गड़बड़ कर दी दोस्तों, ठीक है। बहुत ही प्यारा था, it was lovely, it was lovely, बहुत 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 प्यारा कॉन्सेप्ट था, ठीक है। आइए दोस्तों, नाउ देखिए, अलर्ट रहिए, अलर्ट रहिए, एनर्जेटिक रहिए, सेशन को एंजॉय करते जाइए, ठीक है। कम समय में मैं आपके दिमाग में एक बहुत प्यारा इंपैक्ट करके जाऊंगा। और मैंने बोला गुरु दक्षिणा में मुझे दो ही चीजें चाहिए, ठीक है। सब जगह आप शेयर करिए। देखिए ये मेहनत सिर्फ दो घंटे की मेहनत नहीं होती है, इतने सालों से जो मेहनत की है, पूरी टीम जो मेहनत करती है वो मेहनत होती है। प्लीज सब तक ये जरूर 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 पहुंचाइए। और आपके कमेंट्स और वीडियो रिव्यूज, आपके कमेंट्स, आपके वीडियो रिव्यूज आपके चैनल पे डाल के प्लीज हमारे जो काम है ये काम को ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक पहुंचाइए। हमारे एफर्ट को, हमारे नॉलेज को ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक आप जरूर पहुंचाइए। देखिए आप ही लोग हो जो सब कुछ कर सकते हो। You are the ulti-, you are the ultimate people who can spread positive knowledge, ठीक है। आइए नाउ लिसन, Assembly of audit file, क्या प्यारा क्वेश्चन है दोस्तों, एक से एक प्यारे क्वेश्चन है। यहां पे लिखा हुआ है, एक CA final स्टूडेंट बोलता है, CA final स्टूडेंट बोलता है कि पूरा एंगेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन, पूरा डॉक्यूमेंटेशन का काम, ठीक है, साइन का ऑडिट रिपोर्ट इशू करने के पहले हो जाना चाहिए। क्या ये बात सही है? 50% बच्चे हाँ बोल देंगे, 50% बच्चे हाँ बोल देंगे। आइए दोस्तों, सबसे पहले आपको वापस दोनों का रेफरेंस दे दो, एस क्यू सी 220 का आप रेफरेंस दे दीजिए, आप दोनों का रेफरेंस दे दीजिए। दोनों का रेफरेंस देने के बाद में आप मुद्दे पे आइए, ठीक है, आप मुद्दे पे आइए। फिसरो, जैसे इसरो होता है तो फिसरो, ठीक है, आपको फाइल फाइनलाइजेशन और मल्टीपल रिपोर्ट्स के बारे, फाइल फाइनलाइजेशन के बारे में बात करना है। एस, एस क्यू सी 1 में साफ साफ लिखा हुआ है कि जो भी एंगेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन, आपके जो ऑडिट डॉक्यूमेंट्स है, आपके जो ऑडिट डॉक्यूमेंट्स है, आपके जो एंगेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन है, वो कंप्लीट होना चाहिए within 60 days, within 60 days from the date of audit report. देखो, audit evidence collection audit report तक हो जाना चाहिए। Evidence collection should be done before signing audit report. लेकिन यहाँ पे एविडेंस कलेक्शन की बात नहीं कर रहे, डॉक्यूमेंटेशन की बात कर रहे हैं। As per SQC 1 it should be done within 60 days, within 60 days, 60 days from the date of signing audit report, 60 दिन के अंदर अगर आपने एक ही बंदे की मल्टीपल रिपोर्ट साइन की है, ठीक है, मल्टीपल रिपोर्ट्स आपने साइन की है, तो हर रिपोर्ट से 60 दिन हमको लेने पड़ेंगे। तो आपके ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन को पूरा असेंबल करके, सजा करके फाइल बनाने का जो प्रोसेस है, असेंबली ऑफ ऑडिट फाइल का जो प्रोसेस है, वो प्रोसेस 60 दिनों के अंदर हो जाना चाहिए। मल्टीपल रिपोर्ट तो हर डेट से 60 डेज के अंदर। फिसरो, पहले आपको फाइल फाइनलाइजेशन के बारे में बात करना है, फिर आपको सिक्योरिटी के बारे में बात करना है। सिक्योरिटी के बारे में आपको, सिक्योरिटी के बारे में आपको बात करना है दोस्तों, सिक्योरिटी के बारे में बात करना है। एक बार बन जाए, इसको सेफ एंड सिक्योर है, इसके अंदर कोई भी अनऑथराइज चेंजेस नहीं होने चाहिए फाइल के अंदर। इसको 7 साल तक रिटेन करना from the date of audit report. और अगर आपने ग्रुप, अगर आपने ग्रुप का ऑडिट किया है तो 7 साल जो ग्रुप फाइनेंशियल, जो ग्रुप ऑडिट रिपोर्ट है, उससे 7 साल हमको काउंट करने पड़ते हैं। और पूरी तरीके से आप ओनर हो। आपको फिसरो के बारे में बात करना है, आपको फाइल फाइनलाइजेशन के बारे में बात करना है, सिक्योरिटी के बारे में बात करना है, रिटेंशन के बारे में बात करना है, ओनरशिप के बारे में बात करना है। ये मेन कंटेंट है और उसमें आपको केस डिस्कस करना है पूरा का पूरा, आपको बताना है, ठीक है। We are not talking about evidence collection, we are talking about assembly of audit file, completion of the audit engagement. 60 days allowed है, ठीक है, ऑडिट रिपोर्ट के बाद में 60 दिनों के अंदर। तो जो बोल रहा है बंदा वो सही नहीं है, contention is incorrect. Lovely question, क्या प्यारे प्यारे क्वेश्चंस है, लवली क्वेश्चंस है, बहुत प्यारे क्वेश्चंस है।
हाँ भाई, same assign, same, same firm का रिव्यूअर हो सकता है, हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं, बिल्कुल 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 हो सकता है। आइए दोस्तों फटाफट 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 फटाफट, बिल्कुल हो सकता है सेम बंदा। क्या लवली क्वेश्चन था वापस, असेंबली। और मेरी बात मानिए, न्यू कोर्स में क्यू एंड ए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको क्यू एंड ए की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। क्यू एंड ए की प्रैक्टिस मजेदार है, जबरदस्त है, इससे नॉलेज के द्वार खुल जाते हैं, नॉलेज के द्वार खुल जाते हैं दोस्तों। अगर आपकी एक छोटी मोटी रीजनेबल, ठीक है, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है, एक मोटा मोटी आपका कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी अच्छा है, क्यू एंड ए आपके कॉन्सेप्ट्स को खोल के रख देगा, आपको एक प्यारी अंडरस्टैंडिंग दे देगा, आपको इंटरप्रिटेशन के बारे में बताएगा, ठीक है। आइए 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 आइए, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन। देखो हुआ क्या, हुआ क्या है कि, आ, एक इंडिया से कोई भी इंडिया हो सकता है, ईक्यूसीआर है, रिव्यूअर बोल रहा है ऐसा होना चाहिए, रिव्यूअर बोल रहा है ऐसा होना चाहिए, और एंगेजमेंट पार्टनर बोल रहा है नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए। बेसिकली दोनों के बीच में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, दोनों के बीच में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, ओपिनियन मिसमैच है, दोनों के थॉट्स मैच नहीं करते, ये होता है डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है। बताओ क्या करेंगे? लवली क्वेश्चन अगेन। आपको वापस एस क्यू सी वन का रेफरेंस कॉन्सेप्ट में आप क्या बताएंगे? तीन बातें आप बताएंगे। सबसे पहले difference, difference of opinion, that's means thoughts match नहीं करना, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये बिटवीन, ठीक है, ये टीम मेंबर्स के बीच में हो सकता, ये टीम में, ये टीम मेंबर्स के बीच में हो सकता है, टीम मेंबर्स के बीच में हो सकता है, टीम मेंबर्स और जो कंसल्टेंट है, अगर कोई कंसल्टेंट अपॉइंट होता है, यस कंसल्टेंट अपॉइंट होते हैं बहुत ही कॉम्प्लेक्स एरिया के अंदर, सेंसिटिव एरियाज के अंदर, उसके बीच में और टीम मेंबर्स के बीच में हो सकता है, ठीक है। एंगेजमेंट पार्टनर और रिव्यूअर जो है उसके बीच में भी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है। तीन तरह के डिफरेंस ओपिनियन टीम के अंदर आपस में हो सकते हैं, टीम में बहुत सारे लोग आ गए, एंगेजमेंट पार्टनर आ, टीम एंगेजमेंट पार्टनर आ गया, टीम मेंबर, उनके बीच में हो सकता है, कंसल्टेंट के साथ में डिफरेंस ओपिनियन हो सकता है, रिव्यूअर के साथ में हो सकता है। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, पहले आपको डिफरेंस ऑफ ओपिनियन के बारे में बात करना है, फिर आपको बात करना है कि अगर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है दोस्तों, ठीक है, तो क्या सबसे पहले सारे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रिजॉल्व होने चाहिए रिपोर्ट इशू करने से पहले। कभी भी आपको बोलेंगे कि भाई हाँ रिपोर्ट इशू कर दी, बाद में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, ऐसा नहीं। जैसे एविडेंस कलेक्शन हो जाना चाहिए रिपोर्ट देने से पहले, वैसे ही सारे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रिजॉल्व होने चाहिए। ये जो हमने फ्लो लिया है, ये टाइटेनियम बुक से हम लोगों ने फ्लो लेकर रखा हुआ है, ठीक है, आपको रेफरेंस वहां मिलता है, यहां से हमने लिया हुआ है। सब लोग अपनी अपनी कॉन्सेप्ट बुक को जरूर रेफर करें, कॉन्सेप्ट बुक को जरूर रेफर करें। हाँ यार ये कॉन्सेप्ट मुझे यहां पे लिखना है। रेजोल्यूशन, ठीक है, रेजोल्यूशन प्रोसीजर, आपको सीए फर्म के अंदर रिजोल्यूशन प्रोसीजर दी होती है, वो फॉलो करना पड़ेगा। बहुत सिंपल प्रोसीजर हो सकती है, ऐसा बोल सकते हैं तू एक पेपर पे लिख के दे तेरा पॉइंट ऑफ व्यू, तेरे पेपर पे लिख के दे पॉइंट ऑफ व्यू, दोनों एक में को एक्सचेंज करो, लिख कर दो, एक में को एक, एक, या तो तू इसको दोनों एक में को कन्विंस करने की कोशिश करो। पहला स्टेप नहीं हो पा रहा, कोई बात नहीं, मैनेजर के पास जाओ, उसके पास दो, वो डिसाइड करेगा। वो डिसाइड नहीं कर पा रहा है, कोई बात नहीं, एंगेजमेंट पार्टनर के पास जाओ, वो भी डिसाइड नहीं कर पा रहा है, कोई बात नहीं, एक काम करो, पार्टनर्स वोटिंग करके डिसाइड करेंगे। पूरी पॉलिसी दी होती है, तो पहले आपको बताना डिफरेंस ओपिनियन हो सकता है, आपको बताना है रिजॉल्व होना चाहिए और प्रोसीजर रिजॉल्व होना चाहिए, प्रोसीजर फॉलो होनी चाहिए रिपोर्ट इशू करने से पहले। ऐसा करने से, ऐसा करने से क्वालिटी विल इंप्रूव, पूरे काम की ओवरऑल प्रोसेस की क्वालिटी इंप्रूव होगी, जो डेफिशिएंसीज होगी वो खत्म हो जाएगी। केस डिस्कशन में आपको करना है कि भाई दोनों का एक प्रॉपर प्रोसीजर फॉलो करके डिफरेंस ऑफ ओपिनियन को रिजॉल्व करना पड़ेगा। बस इतना ही बताना है कि प्रोसीजर फॉलो करके डिफरेंस ओपिनियन रिजॉल्व करना पड़ेगा, उसके बिना ऑडिट रिपोर्ट साइन नहीं हो सकती, audit report can not be signed उसके बिना, ठीक है। तो बहुत प्यारा था, अगेन बहुत प्यारा था। तीन बातें बतानी, डिफरेंस के बारे में बताना, ठीक है, फिर आपको रिपोर्ट इशू करने से पहले रिजॉल्व करना पड़ता है। रिजोल्यूशन फर्म के पॉलिसीज प्रोसेस के हिसाब से होना चाहिए। रिजोल्यूशन के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग, we are talking about resolution only. Resolution होना चाहिए और कब तक हो जाना चाहिए और इससे क्वालिटी इंप्रूव होती है, उसके बारे में बात करना है। तीन मुद्दों के बारे में आपको बात करनी है। Come on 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 guys. भाई मई 22 मॉक में आया है, ठीक है दोस्तों, मई 22 मॉक में आया हुआ है, मई 22 मॉक के अंदर आया हुआ है ये, मई 22 मॉक के अंदर आया है, नवंबर 20 एग्जाम में आया था, मई 22 मॉक के ऊपर आया था, ठीक है। बहुत प्यारा है, बहुत ही प्यारी चीज है, बहुत प्यारी। एक फर्म के अगेंस्ट बहुत सारी कंप्लेंट्स आ रही है, एक फर्म ने गलत काम किया, एक फर्म ने गलत काम किया, जो भी गलत काम किया, एक फर्म ने गलत काम किया है, उन्होंने ओपनिंग बैलेंस बराबर चेक नहीं किया, एक फर्म ने गलत काम का किया है, उन्होंने ओपनिंग बैलेंस उसको बराबर चेक नहीं किया हुआ है, और अब उनके अगेंस्ट कंप्लेंट्स और एलिगेशंस आ रहे हैं, तो उसके बारे में क्या करना चाहिए? क्या इग्नोर कर देना चाहिए? है तेरी तो, ठीक है, हम अपनी मस्ती में आग लगे बस्ती में, ऐसा करना चाहिए, इग्नोर कर देना चाहिए? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पूछा है कंप्लेंट्स और एलिगेशंस का क्या करना चाहिए, और यहीं पे मुद्दे की बात आती है, कंप्लेंट्स और एलिगेशंस का क्या करना चाहिए। आइए दोस्तों, ठीक है, देखिए मैंने यहाँ पे, मैंने यहाँ पे लिख कर, लिख कर दी हुई है चीजें। जो भी मैंने ये राइटिंग में दिया हुआ है ये मैं आप लोगों को प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करूंगा। आइए आइए आइए, क्या कंप्लेंट्स और एलिगेशंस, कंप्लेंट्स और एलिगेशंस को हम लोगों ने इग्नोर करना चाहिए? आपको रेफरेंस देना पड़ेगा, आपको S Q C one, S Q C one, S Q one का रेफरेंस देना पड़ेगा और आपको बताना पड़ेगा, अरे भाई साहब आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। एस क्यू सी वन में छह मुद्दों की बात की हुई है, एस क्यू सी वन में, एस क्यू सी वन में छह मुद्दों की बात की हुई है, छह मुद्दों की बात की है, उसमें आखिरी मुद्दा है मॉनिटरिंग, ठीक है, उसमें आखिरी मुद्दा है मॉनिटरिंग कि आपने जो क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम बनाया है, छह, छह मुद्दों की जो पॉलिसी और प्रोसेस बनाया है, उसको आपको, उसको आपको देखते रहना चाहिए। उसके अंदर जो मॉनिटरिंग है, मॉनिटरिंग के अंदर उन्होंने बात की है कि कंप्लेंट्स और एलिगेशंस, बेसिकली फीडबैक्स, कंप्लेंट्स और एलिगेशंस को बहुत सीरियस लेना चाहिए, उसको समझना चाहिए, ठीक है। तो आपको बताना है कि यस, छह मुद्दों में से जो मॉनिटरिंग है उसके अंदर कंप्लेंट्स और एलिगेशन है, उसमें आपको बताना है, स्टैंडर्ड पॉइंट हर जगह बताना है। फर्म के अंदर पॉलिसीज और प्रोसीजर्स होनी चाहिए प्रॉपर तरीके से हैंडल करने के लिए कंप्लेंट्स एंड एलिगेशंस। आपने काम बराबर नहीं किया या फिर आपने कुछ गलत, आपने काम बराबर नहीं किया या फिर आपने कुछ क्राइम किया है, गलत काम किया है, ठीक है, तो आपको बताना पड़ेगा। There should be proper policy and procedures. Policy और आपको बताना पड़ेगा कि भाई यस, कंप्लेंट्स कंप्लेन सीए फर्म के अंदर से भी आ सकती है, बाहर से भी आ सकती है। फिर जो अदर पार्टनर्स है, एम्प्लॉइज है, टीम मेंबर्स है, वो भी कंप्लेंट्स एलिगेशंस कर सकते हैं बाहर के, ठीक है, बाहर का, बाहर के government authority, government authorities, regulatory government, regulatory authorities, clients, clients या फिर कोई भी कोई भी सोसाइटी, कोई भी बंदा, कोर्ट्स, कोई भी आपके कंप्लेंट्स एलिगेशंस कर सकते हैं। फर्म के अंदर एक चैनल क्लियरली डिफाइन होना चाहिए, एक क्लियरली डिफाइन होना चाहिए, कोई कोई ईमेल एड्रेस होना चाहिए, कोई फोन नंबर होना चाहिए, कॉन्टैक्ट डिटेल्स होने चाहिए, बंदा रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए जहां पे कंप्लेंट्स और एलिगेशन लोग कर सके बिना किसी डर के, बिना किसी डर के। एक न्यूट्रल बंदा, एक ऑनेस्ट बंदा, एक सच्चा बंदा होना चाहिए जो कॉन्फिडेंशियलिटी को बरकरार रखे, ठीक है। तो आपको पहले सोर्स के बारे में बात करनी है, फिर आपको चैनल के बारे में, इन्वेस्टिगेशन एक प्रोसेस होना चाहिए, ठीक है, प्रोसेस होना, प्रोसेस होना चाहिए, प्रोसेस होना चाहिए कि भाई जब भी आती है तो शायद एक कमिटी, सारे कंप्लेंट्स और करने के लिए कमिटी होनी चाहिए, हर छह महीने में कमिटी चेंज होती रहती है, ऐसा होना चाहिए। और ये कमिटी सुपरविजन में काम करे, ऐसा पार्टनर जो इन्वॉल्व ना हो उसके सुपरविजन में काम करे, ठीक है। अगर पार्टनर के साथ में लीगल काउंसिल को भी अपॉइंट कर सकते हैं, legal counsel, legal counsel lawyer को भी अपॉइंट कर सकते हैं, ठीक है। आप इसके लिए ये प्रोसेस बराबर चल रही है ना, उसके लिए स्मॉल फर्म में इतने लोग नहीं होते, प्रोप्राइटर में क्या करेंगे, कोई दूसरा पार्टनर तो होता ही नहीं है, तो बाहर से एक्सटर्नल इंडिविजुअल या फर्म को अपॉइंट कर सकते हैं। तो इन्वेस्टिगेशन का प्रोसीजर सेट होना चाहिए, पार्टनर के सुपरविजन में होना चाहिए, ऐसा पार्टनर जो इन्वॉल्व ना हो, लीगल काउंसिल की मदद ले सकते हैं, छोटे फर्म वाले दूसरों की मदद ले सकते हैं। जब डेफिशिएंसी निकलती है, complain non compliance deficiency, action लेना चाहिए, उन लोगों को पनिश करना चाहिए, उसका सबसे पहले उसका रेक्टिफिकेशन होना चाहिए, उनको पनिश करना चाहिए और डॉक्यूमेंट करना चाहिए क्या कंप्लेंट था और क्या रिस्पॉन्स है। पांच चीजों के बारे में आपको बात करनी है। कंप्लेंट के सोर्स अलग अलग हो सकते हैं, आपके फर्म के अंदर चैनल होना चाहिए, चैनल आपने बनाना चाहिए कि लोग कैसे कंप्लेंट एलिगेशंस करें, इन्वेस्टिगेशन की प्रोसेस होनी चाहिए, किसके सुपरविजन में होना चाहिए, एक्शन लेना चाहिए और आखिरी में डॉक्यूमेंट। एक प्यारा सा सीक्वेंस है, पहले कहां से आ रहा है सोर्स के बारे में बात करेंगे, चैनल के बारे में बात करेंगे। देखो पहले वही तो होता है, पहले सोर्स से आती है कंप्लेंट्स, फिर कैसे आती है उसके चैनल की बात होनी चाहिए, फिर इन्वेस्टिगेशन होता है उसके बारे में, फिर एक्शन उसके बारे में बात होना चाहिए, फिर डॉक्यूमेंटेशन पर। एक फ्लो में है, फ्लो में याद रखोगे तो बात याद हो जाएगी। पांच मुद्दों पे आपको बात करनी है, ये पांच मुद्दों पे आपको बात करनी है और सिंपल है कि ऐसी पॉलिसीज होनी चाहिए और इंप्लीमेंट होना चाहिए। तो ऐसी ये पांच चीजें होनी चाहिए किसी भी फर्म के अंदर और उसके हिसाब से काम करना चाहिए।
ठीक है, ये तो मैं काफी बाकी भाई मई 22 मॉक के अंदर आया है, मई 22 मॉक के अंदर ये बात पूछी गई थी। Now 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 no, come on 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 come on. बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है दोस्तों, आइए आइए आइए, बहुत बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ठीक है, इस ठीक है, आइए now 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 guys, session के साथ में बने रहिए, आत्मा के साथ में बने रहिए, ठीक है। क्वेश्चन, क्वेश्चन को फील करिए, आंसर को फील करिए, मुद्दे को फील करिए, मुद्दे को आप फील करते जाएँगे, बात बनती जाएगी। Come on come on come on come on now. पानी पिए ले, दो घूंट पानी पीजिए। ओके कम ऑन गाइस, अभी हम बात करेंगे, अभी अगर हम अभी अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो बहुत प्यारी चीज है, क्या प्यारा है, क्या फील है क्वेश्चन के अंदर, क्या फील है क्वेश्चन के अंदर। देखिए देखिए सबसे पहले तो लिस्टेड कंपनी अगर है, जैसे आपके दिमाग में लिस्टेड कंपनी आपके दिमाग में होना चाहिए, मैंडेटरी होता है, लिस्टेड कंपनी में मैंडेटरी होता है, और वो मुद्दा यहाँ पे कवर हो जाएगा। यहाँ पे मुद्दा क्या बनाया उन्होंने, यहाँ पे, यहाँ पे उन्होंने, यहाँ पे उन्होंने मुद्दा क्या बनाया, मुद्दा ये बनाया इन्होंने, मुद्दा ये बना के रखा हुआ है कि आ, एक क्लाइंट पे लोग काम कर रहे हैं, वहाँ पे अकाउंटिंग एक कॉम्प्लिकेशन आ गया, अकाउंटिंग कॉम्प्लिकेशन आ गया, तो सीए इंस्टीट्यूट की एक्सपर्ट कमेटी होती है, अगर आपको पता नहीं होती है, सीए इंस्टीट्यूट की एक्सपर्ट कमेटी होती है अकाउंटिंग ऑडिटिंग रिलेटेड मैटर्स के ऊपर ओपिनियन देने के लिए। तो मुद्दे उसके, तो उसके पास गए, उसके पास गए और उन्होंने ओपिनियन दिया और उसके हिसाब से अकाउंटिंग करे। तो बेसिकली सीए इंस्टीट्यूट की जो एक्सपर्ट कमेटी होती है उसके ओपिनियन के हिसाब से अकाउंटिंग की जा रही है, चीजों को किया जा रहा है, बरकरार किया जा रहा है। चलो बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी बात है, उसके हिसाब से आप काम कर रहे हो। तो अब ये लोग बोल रहे हैं जब महामहिम सीए इंस्टीट्यूट के हिसाब से काम कर रहे हैं तो ईक्यूसीआर का कोई मतलब नहीं बनता है, ईक्यूसीआर इज नॉट रिक्वायर्ड। मूर्ख लोग हैं, मूर्ख लोग हैं, मूर्ख लोग हैं जो ऐसा बोल रहे हैं कि भाई अगर आपने किसी का आपको, अ, किसी के एक्सपर्ट ओपिनियन के हिसाब से अकाउंटिंग करते हो रिव्यू नहीं करना पड़ता। बिल्कुल गलत सोच है। यहाँ पे आपको क्या लिखना है, यहाँ पे आपको ईक्यूसीआर के बारे में लिखना है, आपको रेफरेंस देना है, आपको रेफरेंस देना है और ईक्यूसीआर के बारे में आपको बोलना है कि भाई साहब ठीक है, आपको बताना है कि एंगेजमेंट, एंगेजमेंट क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू करवाया जाता है ताकि रिव्यूअर आके चार चीजें चेक करे, ठीक है। सिंपल चार चीजों पे फोकस करता है। देखो एक चार चीजों पे फोकस करता है, दो सिग्निफिकेंट और दो कंक्लूजन के जो ऊपर मैंने बोला था। सारे सिग्निफिकेंट, सारे सिग्निफिकेंट मैटर्स बराबर है ना, सारे सिग्निफिकेंट जजमेंट्स बराबर है ना, फाइनेंशियल ऑडिट रिपोर्ट बराबर रिव्यू करता है और आखिरी में कंक्लूजन्स बराबर है ना, चार चीजें देखता है, ठीक है। तो ईक्यूसीआर आकर ये देखता है और, अ, कितने डेप्थ में काम करेगा डिपेंड करता है असाइनमेंट कितना कॉम्प्लेक्स है और कितनी रिस्क थी। जितनी ज्यादा कॉम्प्लेक्सिटी है, कॉम्प्लेक्सिटी असाइनमेंट के अंदर, धंधे के अंदर, उसके अकाउंटिंग के अंदर, फाइनेंशियल में इतनी कॉम्प्लेक्सिटी है, जितनी ज्यादा रिस्क है, उतनी ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है। It is applicable mandatory for all listed companies. क्या बात करें भाई, लिस्टेड कंपनी के लिए मैंडेटरी है दोस्तों। और इसके अलावा फर्म अपना क्राइटेरिया सेट कर सकती है। फर्म बोल सकती है जिसका टर्नओवर 100 करोड़ इसके ऊपर उसको लग जाएगा, जिसके प्रॉफिट, अ, 10 करोड़ इसके ऊपर उसको लग जाएगा, जिसका कैपिटल इतना उसको लग जाएगा। वो अपने हिसाब से क्राइटेरिया सेट कर सकती है, जो लिस्टिंग पोस्ट में उसको लग जाएगा। क्राइटेरिया बेस भी फर्म के पॉलिसी के हिसाब से लग सकता है, ठीक है। एंगेजमेंट पार्टनर की जिम्मेदारी होती है कि वो रिव्यूअर को अपॉइंट करे, रिव्यू अच्छे से करवाए, ठीक है, उसका डॉ-, रिव्यू अच्छे से करवाए, कंप्लीट करवाए, उसके बाद ही रिपोर्ट को साइन करे। तो यहाँ पे केस डिस्कस करना था। टीम का जो, अ, व्यू पॉइंट है बिल्कुल गलत है। It is mandatory, review is mandatory. तो आत्मा क्या थी? आत्मा ये थी आपको ईक्यूसीआर, ईक्यूसीआर क्या होता है उसके बारे में बात करनी है, उसके एप्लीकेबिलिटी के बारे में बात करनी है, एंगेजमेंट पार्टनर करवाएगा उसके बारे में बात करनी है। ऐसा आपके दिमाग में होना चाहिए, क्या होता है, what is it, applicability, what is it, applicability और रिस्पॉन्सिबिलिटी। देखिए दोस्तों, ये मुद्दे आपके दिमाग में फिट होने चाहिए। बच्चे क्रैमिंग कर रहे हैं, बहुत गलत, बहुत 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 ज्यादा गलत, ठीक है। ये मुद्दे फि-, अरे भाई अगर ये मुद्दे लिख कर आओगे ना तुम अपनी लैंग्वेज में, अपनी लैंग्वेज में लिख के आओगे, एक अच्छी इंग्लिश में लिख कर आओगे, आँसू आ जाएँगे सामने वाले को, सामने वाले का नॉलेज बढ़ जाएगा, भाई क्या लिखा है बच्चे ने, क्या लिखा है बच्चे ने, जोरदार लिखा है बच्चे ने। मैं बता रहा हूं 50% क्वेश्चन इंटरप्रिटेशन में गलती होती है, 50% मुद्दे लिखते नहीं है उसमें गलती होती है, और फिर हम बिल फाड़ के आते हैं। लैंग्वेज बराबर नहीं थी बाकी सब सही था, लैंग्वेज बराबर नहीं थी बाकी सब सही था। अबे इंटरप्रिटेशन में दिक्कत होगी ना बेटा, इंटरप्रिटेशन में दिक्कत होगी। इतने हाई स्कोरर्स के मैंने इंटरव्यू लिए, इतने हाई स्कोरर्स के मैंने इंटरव्यू लिए, कोई बंदा ये नहीं बोलता मैंने क्रैमिंग करके लिखा, ठीक है। चलिए प्लीज वर्ड टू वर्ड रखने के लिए मत जाइए। क्या लवली क्वेश्चन था, क्या प्यारा क्वेश्चन था दोस्तों। और ये जो इनिशियल मैं आपको करवा रहा हूं, ये बड़ा प्यारा चैप्टर है, बड़ा प्यारा चैप्टर है, बड़े प्यारे केस स्टडीज इसके अंदर, बहुत ही प्यारा चैप्टर है और बहुत प्यारे केस स्टडीज इसके अंदर, ठीक है, बहुत ही प्यारे। आइए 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 आइए, एकदम सिंपल बात लिखी है एकदम। पहले पूरी कहानी बताइए, पूरी कहानी। मई 22 मॉक का है ये। ओल्ड कोर्स पे आप, ओल्ड कोर्स नहीं भैया, ये तो सिर्फ आप ओल्ड कोर्स ये वर्ड छोड़ दीजिए। तो बोले सर आएगा क्या? अरे भाई ऐसी बात मत कर, ऐसी बात मत कर भैया, रिसेंट एमटीपी आरटीपी है, ठीक है, आएगा क्यों नहीं, आने के पूरे चांसेस है भाई जी, आएगा ही, ठीक है, ध्यान देंगे। तो यहाँ पे एकदम सिंपल, पहले वो कोविड की बात की है, पीपी किट की बात की है, काम मिला है, एक्विजिशन फलाना ढिकाना टिकाना, बहुत सारी बातें की है, बहुत सारी बातें की है। बाद में अब ये आ गया है कि काम एक्सेप्ट कर लिया है बिना बिना सोचे समझे, बिना एक्सेप्टेंस एंड प्रोसीजर्स लगाए हुए, इससे आसान तो कुछ हो ही नहीं सकता। बोले किस तरह की जानकारी लेनी थी, किस तरह की जानकारी आपको लेनी थी, ठीक है। आइए दोस्तों, आपको, आपको वापस पहले देखो चार मुद्दे, आपको रेफरेंस की बात करनी है, रेफरेंस, आपको रेफरेंस की बात करनी है। S Q C one two twenty, S Q C one two twenty दोनों का रेफरेंस दे दीजिए। आप उसमें बताएंगे, आप उसको बताएंगे कि कोई भी नया असाइन, कोई भी असाइनमेंट ऑफर किया जाता है तो आपको एक्सेप्टेंस एंड कंटिन्यूएंस प्रोसीजर लगाना पड़ता है। नए असाइनमेंट में सोचना पड़ता है एक्सेप्ट करे या ना करे, पुराने असाइनमेंट में सोचना पड़ता है कंटिन्यू करे या ना करे, ये करना मैंडेटरी है, ये आपको बताना है। और इसमें क्या इंफॉर्मेशन इकट्ठा करनी पड़ती है, चार, इसके अंदर आपको चार इंफॉर्मेशन इकट्ठा करनी पड़ती है। लिखा है ना मैंने बाजू में, आपको पहले रेफरेंस देना पड़ेगा, आपको कंटेंट में बताना पड़ेगा कि एक्सेप्टेंस एंड कंटिन्यूअस प्रोसीजर आपको परफॉर्म करनी पड़ती है। चार बातें आपको, एक बात सामने वाले की इंटीग्रिटी, सबकी इंटीग्रिटी बोल दो भैया, सबसे बड़ा होता है बनाने वाला प्रमोटर, उसके बाद में owner, share holder, की मैनेजमेंट पर्सन, इनकी इंटीग्रिटी के बारे में, ऑनेस्टी के बारे में, सच्चाई के बारे में बात करनी है। दो बातें खुद के बारे में बात करनी है, दो बातें खुद के बारे में बात करनी है। हमारे पास कॉम्पिटेंस है क्या, वो धंधे का ऑडिट, वो धन, वो, वो बिजनेस का हमारे पास में नॉलेज है क्या, एफआरएफ का हमारे पास में नॉलेज है क्या, असाइनमेंट का हमारे पास में नॉलेज है क्या, ऐसे काम हमने किए, कॉम्पिटेंस है क्या, ठीक है। हमारी टीम इंडिपेंडेंट एथिकल रहे। दो बातें खुद के बारे में सोचनी है, एक सामने वाले के बारे में, दो खुद के बारे में। जितने भी सिग्निफिकेंट मैटर्स है करंट ईयर और प्रीवियस ईयर के, सब देखने कि उससे हमारे मन में कोई डाउट क्रिएट हो रहा है क्या, सब देखने आपको, सब देखने कि हमारे मन में कोई डाउट क्रिएट हो रहा है क्या, क्लाइंट को लेकर या खुद को लेकर। जितने भी बड़े-बड़े मुद्दे हुए हैं सब देखना है भाई। कोई फ्रॉड मिला है उसको देखना है, कोई लीगल केस है उसको देखना है, कोई रेड है उसको देखना है, ठीक है, कोई निगेटिव, अ, पब्लिसिटी हो रही है उसको देखना है, सारे बड़े-बड़े मुद्दों को देखना है। कंक्लूजन, ठीक है, non compliance of S Q C one two twenty भाई साहब, non compliance of S Q C one and two twenty है। तो बहुत ही सिंपल सी बात है, बहुत सिंपल सी बात है दोस्तों, ठीक है। आपको एक्सेप्टेंस एंड कंटिन्यूएंस प्रोसीजर, उसमें इन्फो देखो, याद रखना कितना प्यारा तरीका है। एक बात सामने वाले की, दो बातें अपनी, सिग्निफिकेंट मैटर से देखो ऊपर की जानकारी में कोई प्रॉब्लम है क्या। आइए आइए आइए, ठीक है। ये जो हैंड रिटन नोट्स है, मैं क्लास के बाद में हैंड रिटन जो नोट्स है, अभी आप महसूस करते जाइए, फील करते जाइए, मेरे साथ साथ में चलते जाइए। क्वेश्चन की आत्मा आंसर की आत्मा, क्वेश्चन की आत्मा आंसर की आत्मा। आइए, come on come on come on come on. और मैं आपको बता दूं, मैंने, मैं, आ, मैं पिछले, आ, ठीक है, ये परम बैच, अभी मैं थर्ड एडिशन है परम बैच का, एक साल पहले मैंने लिया था और उसके दो साल पहले मैंने लिया था, ठीक है। मैं कोशिश करूंगा मैं एक डेटाबेस आपको बना के दूं, क्योंकि अपना क्वेश्चन नंबर यूनिक है, क्वेश्चन नंबर चेंज नहीं होता है, अपना क्वेश्चन नंबर चेंज नहीं होता, तो मैं एक डेटाबेस क्रिएट कर दूंगा कि भाई कि ये क्वेश्चंस का अगर आप ये क्वेश्चन भले ही मेरे अभी डिस्कशन में कवर नहीं हो, पुराने परम में कहीं पे कवर हो तो आप उसको देख लो, उसका डेटाबेस में क्रिएट करके आपको प्रोवाइड करने की पूरी हेल्प करूंगा।
ठीक है, ये 250 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कैसे बने ये भी मैंने बताया हुआ है। वाओ क्या क्वेश्चन है, दिल आ गया जी, दिल आ गया, दिल आ गया, दिल, दिल आ गया उसके ऊपर, दिल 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 तड़प रहा है एग्जाम में आने के लिए। 19 RTP, 19 mock paper, study material 20, May 22 RTP, study material 23, तड़प रहा है ये मछली के जैसे, बिन मछली बिन पानी वैसे तड़प रहा है एग्जाम में आने के लिए। ठीक है भाई साहब, आ, सारा काम मुझसे ही नहीं करवाइए, अगर किसी को इच्छा हो तो क्वेश्चन वाइज टैगिंग कोई कर दीजिए। ठीक है, सारा काम प्रोफेसर ही करेगा सब सब, ठीक है, सारा काम प्रोफेसर से ही करवा रहे सर। ठीक है, आइए आइए आइए, नाउ लिसन गाइस, आइए। अब अगर हम बात करें, अब अगर हम बात करें इंडिपेंडेंस, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है मैं आपको बताऊं। एक लिस्टेड कंपनी है, एक लिस्टेड कंपनी है, एक लिस्टेड कंपनी है और एंगेजमेंट पार्टनर जो है, ठीक है, एंगेजमेंट पार्टनर ने पूरा काम कर लिया, एंगेजमेंट पार्टनर ने पूरा काम कर लिया और उसमें देख लिया कि भाई आ, हमारी टीम इंडिपेंडेंट है कि नहीं, हमारी टीम इंडिपेंडेंट है कि नहीं, हमारी टीम इंडिपेंडेंट है कि नहीं, उसने पूरा काम कर लिया। ठीक है, उसके बाद, उसके बाद में रिव्यूअर आया, EQCR, उसको भी अपॉइंट किया, उसने पूरा काम चेक किया, उसने सिर्फ इंडिपेंडेंस चेक नहीं किया, रिव्यूअर ने सिर्फ इंडिपेंडेंस को इवैल्यूएट नहीं किया कि इंडिपेंडेंस बराबर था कि नहीं। एंगेजमेंट पार्टनर बोलता है मैंने सब चेक कर लिया ना, तेरे को कोई चेक करने की जरूरत नहीं है। रिव्यूअर बोलता है मैं चेक करूंगा। दोनों के बीच में अभी कॉन्ट्रडिक्शन, झगड़ रहे। एंगेजमेंट पार्टनर बोलता है मैं इंडिपेंडेंस ऑफ द टीम को ऑलरेडी देख चुका है, सब कुछ मैं कर चुका हूं, तेरे को देखने की जरूरत नहीं है। दोनों के बीच में झगड़ा चल रहा है इंडिपेंडेंस को लेकर कि इंडिपेंडेंस को चेक करना किसका काम है, एंगेजमेंट पार्टनर काम है कि रिव्यूअर का काम है। तो ये आत्मा है, ये क्वेश्चन की आत्मा है, ये क्वेश्चन का क्रक्स है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्वेश्चन का। और इसमें जवाब क्या होता है, इसमें जवाब क्या होता है, ठीक है, इसमें जवाब ऐसा है दोस्तों, आइए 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 आइए, चलो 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 चलो। इसमें आपको बताना है भाई सब दोनों की जिम्मेदारी है। यस, ये है आत्मा, दोनों की जिम्मेदारी है। एंगेजमेंट पार्टनर की भी जिम्मेदारी है, एंगेजमेंट पार्टनर की भी जिम्मेदारी है और रिव्यूअर की भी जिम्मेदारी है, दोनों की जिम्मेदारी है, ये उसकी आत्मा है। आपको पहले लेकिन बताना है responsibility of engagement partner towards ethical requirement and independence, towards ethical requirements and independence पहले आपको बताना है उसकी क्या जिम्मेदारी है। और देखो बहुत सिंपल है, एंगेजमेंट पार्टनर की जिम्मेदारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना, पूरी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना, पूरे टीम, टीम और उस, ठीक है, पूरे टीम मेंबर्स की पूरी इंफॉर्मेशन इकट्ठा करना, दोनों का रेफरेंस दीजिए।
इंफॉर्मेशन इकट्ठा करना कि भाई किसके पास में कितने शेयर्स है, किसके पास में क्या बिजनेस ट्रांजैक्शन है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है, रिलेटिव्स कौन कौन है, पूरी इंफॉर्मेशन इकट्ठा करना, पूरी पूरी इंफॉर्मेशन इकट्ठा करना, इवैल्यूएट करना इंफॉर्मेशन। क्या फर्म की कोई पॉलिसी ब्रीच है क्या, फर्म के पॉलिसी में लिखा था क्लाइंट का एक भी शेयर नहीं होना चाहिए, क्या कोई ब्रीच है क्या, ठीक है, फर्म के पॉलिसी का कोई ब्रीच है क्या वो देखिए, कोई थ्रेट टू थ्रेट और इंडिपेंडेंस है क्या, ब्रीच या थ्रेट है क्या, उसके बारे में सोचना, फिर अप्रोप्रिएट एक्शन लेना। शेयर्स बिकवा दो, शेयर्स बिकवा दो, थ्रेट खत्म, शेयर्स, ठीक है, शेयर्स आप कम करवा दो, आपने थ्रेट को आप रिड्यूस कर दिया थ्रेट को आपने, सामने वाले के ऊपर ज्यादा सुपरविजन रिव्यू लगा दो, थ्रेट को आपने और कम कर दिया, सामने वाले को सेंसिटिव एरिया से हिला दो और आपने थ्रेट को कम कर दिया। या तो सबसे बेस्ट है एलिमिनेट कर दो, या तो रिड्यूस कर दो, या तो फिर भैया विड्रॉ मार दो। विड्रॉ नहीं हो पा रहा है, एलिमिनेट नहीं हो पा रहा है, रिड्यूस नहीं हो पा रहा है, विड्रॉ मार दो। और अगर कुछ नहीं कर पा रहे हो आप, नहीं कर पा रहे हो, तो फर्म को बताना पड़ेगा कि भाई साहब मैं इंडिपेंडेंस और एथिक्स के इशू को मैं मैनेज नहीं कर पा रहा हूं। देखो चार मुद्दे आपको बताने पड़ेंगे कि एंगेजमेंट पार्टनर की जिम्मेदारी होती है पूरे टीम को एथिकल इंडिपेंडेंट रखने की, उसके लिए चार काम करने पड़ेंगे, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी पड़ेगी, उसको इवैल्यूएट करना पड़ेगा, कोई ब्रीच है क्या, कोई थ्रेट है क्या, अप्रोप्रिएट एक्शन लेने हो गया, रिपोर्ट करना पड़ेगा। फिर ईक्यूसीआर, ठीक है, एंगेजमेंट क्वालिटी कंट्रोल जो रिव्यूअर है, लिस्टेड कंपनी में एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, लिस्टेड कंपनी में एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, लिस्टेड कंपनी में दोस्तों एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, तीन एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है लिस्टेड कंपनी में, सीआईडी, तीन, तीन एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, CID, C for consultation, I for independent, D for documentation. देखना पड़ता है टीम ने रेगुलर बेसिस पे जो भी कॉम्प्लिकेटेड एरियाज थे, कंटेंटियस एरिया थे, रिस्क, ठीक है, प्रॉब्लमेटिक एरिया थे, वहां पे कंसल्टेंट्स को अपॉइंट करके उनके कंसल्टेशन प्रॉपरली लिया ना। फिर क्या टीम इंडिपेंडेंट थी ना, लिस्टेड कंपनी में जिम्मेदारी बढ़ जाती है, कंसल्टेशन बराबर था ना, वो इंडिपेंडेंट, डॉक्यूमेंटेशन, जो डॉक्यूमेंटेशन किया गया है सही में ये ऑडिट प्रोसेस परफॉर्म की गई क्या, whether documentation is reflecting the truth, is reflecting all the audit procedures, its evidence, its results, its discussions, क्या ये ट्रुथ है, क्या ये सच्ची बात, सच्चा डॉक्यूमेंट है क्या, सही में ये सारी चीजें हुई है क्या। तीन बातें देखनी पड़ती है, क्या टीम ने कंसल्टेशन लिया क्या, इंडिपेंडेंस बराबर था ना, डॉक्यूमेंटेशन जो दिया है वो बराबर है ना, डॉक्यूमेंटेशन अप्रोप्रिएट है ना। तो मुद्दा ये है, एंगेजमेंट पार्टनर भी इंडिपेंडेंस के बारे में काम करेगा और रिव्यूअर भी इंडिपेंडेंस के बारे में बात करेगा। तो एंगेजमेंट पार्टनर जो बोलता है कि मेरी मुर्गी की एक टांग है, सिर्फ मेरा ध्यान होगा, ये बिल्कुल गलत है, ये बिल्कुल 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 गलत है दोस्तों। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था, लवली क्वेश्चन था।
ठीक है, आइए आइए आइए, जोश को बरकरार रखिए। मैं जानता हूं, ठीक है, मैं आपकी मेंटल जिम करवा रहा हूं, मेंटल जिम मैं करवा रहा हूं आपके, मैं आपको पुश कर रहा हूं, लेकिन ये पुश मैं करना चाहता हूं, ठीक है, आपके अंदर का बेस्ट निकालने के लिए करना बहुत जरूरी है मेरे लिए। नाउ आइए, कहीं कहीं पे मुझे लगा तो मैंने यूनिक, यूनिक मतलब कोई एक कॉन्सेप्ट से कनेक्टेड नहीं है, लेकिन कहीं पे मिल जाता कनेक्शन तो आपको बताता हूं। आइए भाई, ये तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। कारों की रिपोर्ट ड्राफ्ट हुई है, कारों की रिपोर्ट ड्राफ्ट हुई है, कारों की रिपोर्ट ड्राफ्ट हुई है, और कारों के अंदर आपको पता होगा कि आपका एक, एक, एक क्लॉज होता है जिसके ऊपर हमको स्टैट्यूटरी, स्टैट्यूटरी ड्यू के बारे में रिपोर्ट करना पड़ता है। एक क्लॉज होता है जिसके अंदर हमको स्टैट्यूटरी ड्यू के बारे में रिपोर्ट करना पड़ता है। We have to report on statutory due, ठीक है। और वहां पे कारों में रिपोर्टिंग हुई है और वहां पे ऐसा लिखा हुआ है उन्होंने, बस इतना सिंपल लिखा हुआ है कि, अ, company is generally regular, company is generally regular in in depositing statutory due. अब ये एग्जाम्स के लिए नहीं है, no need to explain exam. कारो का गाइडेंस नोट है, कारो गाइडेंस नोट है, उसने बोला है कि भाई आपको जब आप ऐसा लिखते हो कि कंपनी जन, या तो लिखिए कंपनी रेगुलर है इन डिपॉजिटिंग स्टैट्यूटरी ड्यूज, या तो आप ये लिखिए they are not regular in depositing statutory dues. आप बीच में का लिख रहे हो, उसका मतलब क्या, आपको एलाबरेट करना पड़ता है। हाँ भाई मैं ऐसा लिख रहा हूं क्योंकि कुछ डिलेज है, कुछ डिलेज है, कुछ अंडर पेमेंट है, एक्सेट्रा है, जो भी प्रॉब्लम है आप बताओ ना, कहीं पे डॉक्यूमेंटेशन पूरा नहीं है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। We assume such things are not there, always assume things which leads to mistakes, issue, problem. हमेशा ऐसा अजम्पशन लो जिसमें, अ, जिसमें दिख रहा है कि बंदे ने गलती की है। हमेशा कभी भी अजम्पशन है, ऐसा अजम्पशन लो कि भाई साहब गलती हुई है, ऐसा अजम्पशन आपको लेकर चलना पड़ेगा। तो बंदे ने बहुत वेग तरीके से रिपोर्टिंग कर दी है, बहुत वेग तरीके से रिपोर्टिंग कर दी है, कमेंट करिए, ठीक है, as per S A two twenty, as per S A two twenty. देखिए ये सारे क्वेश्चंस एक बार किए होने चाहिए, और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं परम क्वेश्चन बैंक से फिफ्टी परसेंट पेपर आने वाला है, ठीक है। परम क्वेश्चन बैंक से आपका, परम क्वेश्चन बैंक से आपका फिफ्टी परसेंट, ठीक है। हाँ भाई एमसीक्यू भी करवाऊंगा मैं, एक बार क्यू एंड ए हो जाए उसके बाद मैं एमसीक्यू भी करवाऊंगा, इसके बाद मैं एमसीक्यू भी करवाने वाला हूं, हाथ धोकर पीछे पड़ने वाला हूं मैं, चिंता ही मत करो, बिल्कुल बिल्कुल चिंता ही मत करिए आप। आइए दोस्तों, ठीक है, तो सबसे पहले, सबसे पहले आपको रेफरेंस देना था, ऐसे एस क्यू सी वन भी दे दो भैया, मैं बोल रहा हूं ना ये दोनों का कहां रटते फिरोगे, और इंस्टीट्यूट ने इधर उधर बहुत किया। S Q C one, S A two दोनों का रेफरेंस दे दो, दोनों के कॉन्सेप्ट्स काम आने वाले, इतना आप लिख दो, पूरा नाम लिखना पड़ेगा उसके बाद, फिर आप बताओगे उसके अंदर, ठीक है। ऑब्जेक्टिव एस ए टू ट्वेंटी का ऑब्जेक्टिव क्या है? एस ए टू ट्वेंटी का ऑब्जेक्टिव है कि भाई साहब क्वालिटी मेंटेन हो, ऑडिट असाइनमेंट में क्वालिटी मेंटेन हो। और क्वालिटी मतलब क्या? क्वालिटी मतलब दो चीजें, जब ऑडिट का पूरा काम as per legal requirements, act, law, rules इसमें आते हैं, उसके बाद रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट, जो रेगुलेटरी अथॉरिटी लॉ बनाता है parliament as per legal requirements, उसके बाद में रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स और फिर प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स। जब पूरा काम सिस्टमेटिकली होता है लॉ के हिसाब से, रेगुलेटरी अथॉरिटी के रेगुलेशंस के हिसाब से, फिर प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से, और रिपोर्ट आखिरी में अप्रोप्रिएट बनती है, मतलब रिलायबल और रेलेवेंट रिपोर्ट बनती है, तो उसको हम लोग बोलते हैं क्वालिटी। ये हमारा ऑब्जेक्टिव है। यहां पे केस डिस्कस करिए और यहां पे बोलिए, ठीक है, नॉन कंप्लायंस है, ठीक है, आप law rules regulation professional standards non compliance है, गाइडेंस नोट का, गाइडेंस नोट ऑन कारो आप बराबर फॉलो नहीं किया जा रहा है, डिटेल में रिपोर्टिंग नहीं की जा रही है, अप्रोप्रिएट रिपोर्टिंग नहीं की जा रही है, रिपोर्ट भी अप्रोप्रिएट नहीं है, मतलब ऐसे 220 के ऑब्जेक्टिव्स अचीव नहीं किए। बहुत ही प्यारा था दोस्तों। आइए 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 आइए, come on come on come on come on come on, अपने हौसले को, अपने हौसले को एकदम जोरदार बना के रखिए दोस्तों, एकदम जोरदार। क्या प्यारे प्यारे केस है, क्या प्यारे प्यारे केस है, एक से बढ़कर एक केस है दोस्तों, एक से बढ़कर एक केसेस है इसके अंदर, लवली केसेस। बार बार इसको देखना चाहिए, इनके मुद्दों को देखना चाहिए, मार्किंग करनी चाहिए, अप-, अपने हाथ से लिखना चाहिए आपने, ठीक है, लवली केसेस। और मैं आपको बता रहा हूँ, Q and A practice will take you the next level. Exam में करना क्या है दोस्तों, आपको क्वेश्चन इंटरप्रीट करके आंसर लिखना है, उसकी प्रैक्टिस बहुत बहुत ज्यादा जरूरी है। आइए now chapter number two, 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 two. क्या प्यारा सा क्वेश्चन है, स्टडी मटेरियल 23 का, स्टडी मटेरियल 23 का क्वेश्चन है। क्या प्रॉब्लम है? इंटरनल कंट्रोल के अंदर कुछ डेफिशिएंसीज है, कुछ प्रॉब्लम है, हो सकता है फिजिकल, हो सकता है फिजिकल सिक्योरिटी नहीं हो, हो सकता है ऑथराइजेशन नहीं हो, हो सकता है रिकॉर्ड कीपिंग बराबर नहीं हो, हो सकता है रिकंसिलेशन नहीं बन रहे, प्रॉब्लम्स है। उन्होंने प्रॉब्लम समझाई भी है। डेटर्स का रिकंसिलेशन नहीं बनता, प्रॉब्लम है। जो डेटर्स की लिमिट है उसको कोई, जो क्रेडिट लिमिट है उसको कोई बार बार रिव्यू नहीं करता, प्रॉब्लम है। इंटरनल ऑडिटर ने प्रॉब्लम बताया, मैनेजमेंट इसको ठीक ही नहीं कर रहा, मैनेजमेंट इसको ठीक ही नहीं कर रहा, ठीक है। सिग्निफिकेंट डेफिशिएंसी है, significant deficiency, how the above situation allude, ठीक है, allude to statutory auditor of the company, allude मतलब हिंट। अब मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूं, इसको किस चीज के हिसाब से जवाब देना, इसमें कंफ्यूजन हो सकता है, इसको किस चीज के हिसाब से जवाब देना, इस पे कंफ्यूजन हो सकता है। अगर आपने क्वेश्चन पहला वाला किया हुआ है तो आप एकदम ठीक है, इससे क्या अल्यूड मतलब इससे क्या महसूस हो रहा है, इससे क्या महसूस हो रहा है ऑडिटर को, इससे क्या महसूस हो रहा है ऑडिटर को। आइए ठीक है, पूरा कॉन्सेप्ट से आपको लेकर जाऊंगा। मेरे हिसाब से इसका आंसर क्या होना चाहिए, आइए मैं परफेक्ट आंसर बता रहा हूं, मेरे पे विश्वास करिए, कॉन्सेप्ट्स को पकड़िए, फ्लो को पकड़िए, आप जंग जीत जाएंगे। You will love it, you will enjoy it.
ठीक है, हाँ भाई इंग्लिश में भी यही सब क्वेश्चन डिस्कस होंगे भाई, बच्चे तो वही है, एग्जाम तो वही है, क्या बात कर रहे हो, क्या बात कर रहे हो तुम, ठीक है। Reference of SA 240, reference of SA 240, आइए आपको सबसे पहले रेफरेंस ऑफ एसए 240, आपको सबसे पहले दोस्तों, ठीक है, सबसे पहले आपको 240 का रेफरेंस देना है, आपको उसमें बताना है फ्रॉड रिस्क फैक्टर होते हैं, कोई भी ऐसी चीज जिसके वजह से फ्रॉड हो सकता है, which can become reason of frauds, they are called fraud risk factor, which can lead to fraud, उसको फ्रॉड रिस्क फैक्टर बोलते हैं। तीन तरह के फ्रॉड रिस्क फैक्टर होते हैं, पाओ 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 पाओ, प्रेशर, एटीट्यूड, अपॉर्चुनिटी। बहुत सी बार प्रेशर होता है फ्रॉड करने का, प्रेशर होता है बहुत ज्यादा फ्रॉड करने का, या इंसेंटिव होता है, ठीक है, बहुत ज्यादा बेनिफिट फ्लो हो सकता है, कम एफर्ट्स में बहुत बेनिफिट हो सकता है, प्रेशर या इंसेंटिव। ए फॉर एटीट्यूड, या तो चोरी करने का, या तो एटीट्यूड, एटीट्यूड ही बहुत बेकार है, अनएथिकल एक्टिविटीज करने का एटीट्यूड है, अनएथिकल एक्टिविटीज करने का एटीट्यूड है, केयरलेसनेस का एटीट्यूड है, या तो गलत काम करने का एटीट्यूड है, या केयरलेस है बहुत लोग। अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटी, ठीक है भाई साहब, सिचुएशन ही ऐसी है, सिचुएशन है, सिचुएशन ही ऐसी है कि फ्रॉड बड़े आसानी से किया जा सकता है, एकदम दरवाजे ओपन करके रखे हुए हैं, सिचुएशन ही ऐसी, उसको बोलते हैं अपॉर्चुनिटी। सिचुएशन ऐसी है कि बड़े आसानी से फ्रॉड कर सकते हैं। तो आपको बताना है फ्रॉड रिस्क फैक्टर्स होते हैं which can lead to fraud, there are reasons of fraud, तीन तरह के होते हैं। इस पे एटीट्यूड होना केयरलेसनेस का, एटीट्यूड होना केयरलेसनेस का, आदमी बहुत लापरवाह होना, केयरलेस होना, उसको बार-बार लोग डेफिशिएंसी बता रहे हैं, सिस्टम में प्रॉब्लम बता रहे हैं, लेकिन उसको दूर नहीं करना, ठीक है, दूर नहीं करना, इट शोज केयरलेस एटीट्यूड, ये एक फ्रॉड रिस्क फैक्टर होता है। पहले आप एक कंटेंट लिखोगे, केस को पूरा डिस्कस, जब मैं बोलूं केस को पूरा डिस्कस करना है, केस की सभी बातें फिर से रिपीट करनी है, यस फिर से रिपीट करनी है, और आपको कंक्लूड करना है कि इससे मुझे फ्रॉड रिस्क फैक्टर मिल रहा है, क्या हिंट मिल रही है, फ्रॉड रिस्क फैक्टर मिल रहा है, और हो सकता है इसके वजह से आगे जाकर फ्रॉड हो, फ्रॉड रिस्क मिल जाए हमको। तो डेफिशिएंसी दूर नहीं करना, ये एक फ्रॉड रिस्क फैक्टर है जो आगे जाके फ्रॉड बन सकता है। कितना प्यारा है, कितना प्यारा है कि कैसे इससे हमको क्या हिंट मिल रही है, इससे हमको फ्रॉड रिस्क फैक्टर मिल रहा है जो आगे जाके फ्रॉड रिस्क बन सकता है। जोरदार था, ठीक है दोस्तों, बहुत जोरदार था कि कैसे आपको फ्रॉड रिस्क फैक्टर मिल रहा है जो आगे आके फ्रॉड रिस्क मिल जाएगा। आइए आइए आइए, आगे चलिए, आगे चलिए, आगे चलिए, आगे चलिए, दिमाग के दरवाजों को खोलते रहिए। ये तो भाई क्वेश्चन अलग ही डाला इंस्टीट्यूट ने, अलग ही, अलग ही क्वेश्चन डाल दिया, अलग लेवल का क्वेश्चन डाल दिया उन्होंने, ठीक है, एकदम अलग लेवल का क्वेश्चन डाल दिया। आइए, मतलब, आ, आइए, नाउ क्वेश्चन क्या है, देखिए क्वेश्चन क्या है, एक नया लॉ आ गया, एक नया लॉ, एक नया लॉ, एक Social Media कंपनी के लिए नए लॉ रूल्स रेगुलेशन गवर्नमेंट लेकर आ गया। आप कैसे चेक करोगे कंप्लायंस ऑफ लॉ और, और ये सिचुएशन से क्या होगा भाई, कितना ये सिचुएशन से क्या होगा? तो आपको दो ऐसे का रेफरेंस देना पड़ेगा, 240 और 250। 240 और 250 आपको दो ऐसे का रेफरेंस, आपको दो ऐसे का रेफरेंस देना पड़ेगा दोस्तों। You will have to give reference. नहीं भाई, पूरे पॉइंट्स नहीं समझाने पड़ेंगे, पूरे पॉइंट्स नहीं समझाने पड़ेंगे दोस्तों, क्या बात कर रहे हो यार, ऐसे थोड़ी पूरे पॉइंट समझाने पड़ेंगे, जितना मैं बता रहा हूं उतना ही समझाने पड़ेंगे, पूरे पॉइंट्स नहीं समझाने आपको, ठीक है। नाउ आइए, ऐसे 240 250 का रेफरेंस देना है, 240 का कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करेंगे, 240 250 दोनों का कॉन्सेप्ट हम एक्सप्लेन करेंगे, करेक्ट, और केस को डिस्कस करेंगे और फिर कंक्लूजन देंगे। आएंगे, आइए क्या कॉन्सेप्ट आपको एक्सप्लेन करने पड़ेंगे। पहले अगर मैं ऐसे 240, ऐसे 240, ऐसे 240 के अंदर, ऐसे 240 के अंदर पाओ तीन, तीन तरह के फ्रॉड रिस्क फैक्टर्स होते हैं, उसके एग्जाम्पल दिए, प्रेशर के एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, एटीट्यूड के एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, अपॉर्चुनिटी के एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, और दोनों फ्रॉड के पॉइंट ऑफ व्यू से, फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के हिसाब से भी, फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के हिसाब से भी एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के हिसाब से भी एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, और मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ एसेट्स के लिए भी मैं जानता हूं बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। गाइज हम लोग कॉन्सेप्ट वाइज रिवीजन भी डाल रहे हैं, मैंने कॉन्सेप्ट वाइज रिवीजन, मैंने कॉन्सेप्ट वाइज रिवीजन भी डाला हुआ है, मैंने कॉन्सेप्ट वाइज रिवीजन भी डाला हुआ है दोस्तों। कॉन्सेप्ट वाइज रिवीजन मैंने अराउंड अपने 19 चैप्टर्स है, उसमें से 12 चैप्टर्स के मैं रेडी है और, अ, मैं बाकी चैप्टर्स के भी लेकर आऊंगा। टाइटेनियम रिवीजन के नाम से डाला है दोस्तों, टाइटेनियम रिवीजन के नाम से, तो वो भी आप देख सकते हो, you can see that also. तो आप यहाँ पे आप बताओगे, यहाँ पे आप ऐसे 240 में बताओगे कि, अ, आप बताओगे फ्रॉड रिस्क फैक्टर्स के, फ्रॉड रिस्क फैक्टर्स क्या होते हैं, तीन तरह के फ्रॉड रिस्क फैक्टर्स होते हैं, फ्रॉड रिस्क फैक्टर्स को स्टडी करना पड़ता है, एनालाइज करना पड़ता है, आगे जाके ये फ्रॉड रिस्क बन सकते हैं और इसकी वजह से फ्रॉड भी हो सकता है, ठीक है। फिर आप बताएंगे कि नया law rules regulation, Social Media company के लिए नया लॉ रूल्स रेगुलेशन आ जाएगा, इस वजह से बहुत सारे हो सकते हैं Social Media को बहुत सारे काम करने पड़े और लोगों को लगाना पड़े, इंफ्रास्ट्रक्चर को लगाना पड़े, कॉस्ट इनकर करना पड़े, प्रॉफिट्स के ऊपर प्रेशर आ सकता है। आपको बताना पड़ेगा प्रॉफिट्स के ऊपर प्रेशर, प्रॉफिट्स के ऊपर भारी प्रेशर आ सकता है, प्रॉफिट्स के ऊपर प्रेशर आ सकता है, प्रॉफिट्स के ऊपर प्रेशर आएगा तो मैनेजमेंट के ऊपर प्रेशर आ सकता है, प्रेशर प्रॉफिट्स, प्रॉफिट्स कम हो सकते हैं, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी पे प्रेशर आता है। इस चक्कर में, रिटेलिएट करने के चक्कर में मैनेजमेंट फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग कर सकता है, it's a fraud risk factor.
ये डिस्कस्ड है एज एग्जांपल, बहुत गहरा खींच के मारा है, ठीक है, बहुत गहरा खींच के मारा है, इसलिए बोल रहा हूँ इस बार के क्वेश्चंस तो अफलातून है, बहुत इंपॉर्टेंट। तो आपको बताना पड़ेगा it will create a pressure on the management, उसकी वजह से fraudulent financial pressure on the management, उसकी वजह से फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग हो सकती है, फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग हो सकती है दोस्तों, और it is a fraud risk factor, ये फ्रॉड रिस्क फैक्टर है। तो ये फिर आपको बताना है, ऐसे 250 के हिसाब से चेक करना पड़ेगा कंपनी कंप्लायंस। बहुत सिंपल है, क्या कंपनी ने नए लॉ रूल्स रेगुलेशन को अच्छे से अंडरस्टैंड किया और उसके इंप्लीमेंटेशन के लिए इंटरनल कंट्रोल सिस्टम बनाया क्या? क्या नए लॉस को समझने के बाद internal control system, steps, steps, procedures, policies बनाई क्या उसके इंप्लीमेंटेशन के लिए? क्या एम्प्लॉइज को, एम्प्लॉइज को अच्छे से अंडरस्टैंड करवाया ना, ट्रेन करवाया ना नए लॉ रूल्स रेगुलेशन और इंटरनल कंट्रोल सिस्टम्स के लिए? क्या लीगल एडवाइजर को, बहुत सिंपल है, नए लॉ रूल्स रेगुलेशन को समझे ना, समझने के बाद सिस्टम बनाया ना, बनाने के बाद में एम्प्लॉयज को समझाया ना, लीगल एडवाइजर को लाया ना, ये देखना पड़ेगा, ये वेरीफाई करना पड़ता है, तो आपको बताना पड़ेगा, ठीक है, आपको बताना पड़ेगा कि भाई ये नया लॉ आया, इसमें दो एसेस रेलेवेंट है, एसए 240, एसए 250। पहले तो एसए 240 के हिसाब से it is a fraud risk factor, इसके वजह से प्रॉफिट्स कम हो सकते हैं और प्रॉफिट्स कम होने के वजह से लोग रिटेलिएट कर सकते हैं in the form of fraudulent financial reporting, FFR कर सकते हो। दूसरा आपको बताना है एसए 250 क्या है, ठीक है, कंप्लायंस चेक करने के लिए तीन चीजें हम लोग करेंगे। आइए दोस्तों, I hope you loved it, you are enjoying it. फटाफट फटाफट फटाफट, क्या प्यारा क्वेश्चन था, क्या प्यारा क्वेश्चन था। आइए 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 आइए, नेक्स्ट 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 नेक्स्ट। जो काम, जो काम आप 20 घंटे में करने वाले थे वो मैं कोशिश कर रहा हूं कि 2 घंटे में मैं आपको करवा के दूं, 2 घंटे में आपको करवा के दूं। आइए, बड़ा प्यारा सा है। नेक्स्ट फिर से स्टडी मटेरियल से आया है, diamond, demon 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 from study material क्या है, ठीक है, diamond from study material, diamond from study material, क्या केस बना के डाला है दोस्तों, क्या केस बना कर डाला है, क्या ही बताऊं मैं, क्या केस बना कर डाला हुआ है। एक कंपनी एक्सपांशन के बारे में सोच रही है, एक्सपांशन के बारे में सोच रही है, एक्सपांशन के बारे में सोच रही है, एक्सपांड करेंगे ये सोच रहे हैं, अगले साल एक्सपांड करेंगे ऐसा सोच रहे हैं, और अगले साल एक्सपांड करने के बारे में अगले साल एक्सपांड कर रहे हैं बोलो, लेकिन इसी साल टर्नओवर अचानक बढ़ गया। ठीक है भाई साहब, एक्सपांशन तो अगले साल करने वाले, इस बार टर्नओवर अचानक, ठीक है, 750 करोड़ से 1000 करोड़ हो गया। Paying special, discuss how would you proceed with the deal. अचानक टर्नओवर बढ़ता हुआ दिख रहा है, अचानक टर्नओवर बढ़ता हुआ दिख रहा है, जो कि एक अनयूजुअल चीज है, क्योंकि अभी तक कैपेसिटी नहीं बढ़ी है, कैपेसिटी तो अगले साल बढ़ रही है। तो बेसिकली एक अनयूजुअल चीज दिख रही है, एक अनयूजुअल चीज दिख रही है, अजीबोगरीब चीज दिख रही है। टर्नओवर इस साल बढ़ रहा है और कैपेसिटी तो अगले साल बढ़ रही है। Special attention to risk of material misstatement due to fraudulent financial reporting, तो आपको यहां पे बताना पड़ेगा कंटेंट में, ठीक है, आपको यहाँ पर, आ, आपको यहाँ पर, आ, बताना पड़ेगा, ठीक है, पहले सबसे पहले आपको बताना पड़ेगा कि भाई साहब ये जो हो रही है ये एक अनयूजुअल एक्टिविटी है, ये जो हो रही है कि अनयूजुअल एक्टिविटी है, आ, आपको बताना पड़ेगा इट्स अ अनयूजुअल एक्टिविटी, ठीक है, ये अनयूजुअल एक्टिविटी कर रही है and it is indicating risk of material misstatement, risk of material misstatement, it is indicating fraudulent financial reporting. आपको बताना पड़ेगा कि ये अनयूजुअल चीज जो है, आपको अनयूजुअल चीज पे बात करनी पड़ेगी। ये जो अनयूजुअल एक्टिविटी है, ये जो अनयूजुअल एक्टिविटी है दोस्तों, अनयूजुअल एक्टिविटी पे बात करनी पड़ेगी और आपको बताना पड़ेगा that it is indicating risk of material misstatement, it is indicating fraudulent financial reporting, ये आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। फिर आपको आगे बात करनी पड़ेगी कि ऐसी रिस्क मिलती है तो क्या करना चाहिए, ऐसी रिस्क मिलती है तो क्या करना चाहिए। मैंने जगह जगह पे कॉन्सेप्ट नंबर दिया हुआ है, ऑडिट टाइटेनियम बुक से कॉन्सेप्ट नंबर दिया हुआ है, आईडी टाइटेनियम बुक से कॉन्सेप्ट नंबर दिया, आपको बताना पड़ेगा कि भाई जब ऐसी रिस्क मिलती है तो रिस्पॉन्सिव, जहां जहां रिस्क बढ़ती है ऑडिट प्रोसेस को, ठीक है, ऑडिट प्रोसेस को आपको बढ़ाना पड़ता है। You will have to alter nature, timing, extent of audit procedures, ठीक है, nature, timing, extent of audit procedures को आपको अल्टर करना पड़ता है। एग्जाम्पल के तौर पे यहां पे रेवेन्यू रिकॉग्निशन में, रेवेन्यू रिकॉग्निशन में रिस्क है। हो सकता है कि, हो सकता है, हो सकता है सेल्स अग्रीमेंट को बाईपास करके, सेल्स अग्रीमेंट को, अ, मैनिपुलेट करके या बाईपास करके रेवेन्यू रिकॉग्निशन को, अर्ली रेवेन्यू रिकॉग्निशन किया जा रहा है। अभी तक गुड्स डिलीवर नहीं किए फिर भी रेवेन्यू रिकॉग्निशन किया जा रहा है। हो सकता है रेवेन्यू को पुश किया जा रहा है, ठीक है, रेवेन्यू को पुश किया जा रहा है, इसके चांसेस बहुत ज्यादा है। रेवेन्यू रिकॉग्निशन में बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। इसलिए आपने क्या करना चाहिए, आपने बोले दो काम करने चाहिए। एग्जाम्पल में दो काम करने चाहिए। आपने लोगों से एक्सटर्नल कंफर्मेशन लेना चाहिए कि आप प्लीज सेल्स अग्रीमेंट के बारे में बताइए, उसके टर्म्स एंड कंडीशंस के बारे में बताइए, ठीक है, आपको गुड्स कब पहुंचे उसके बारे में, सेल्स अग्रीमेंट के टर्म्स एंड कंडीशंस के बारे में बताइए, गुड्स आपको कब पहुंच रहे उसके बारे में बताइए, आपके ट्रांजैक्शन के बारे में बताइए, ठीक है। उससे मुझे समझ में आएगा कि रेवेन्यू रिकॉग्निशन में मैनिपुलेशन तो नहीं है, अर्ली रेवेन्यू रिकॉग्निशन तो नहीं किया गया, फ्रॉडुलेंट रेवेन्यू रिकॉग्निशन तो नहीं किया गया। नॉन फाइनेंस पर्सन से ध्यान दी-, बात करिए, ठीक है, ट्रांसपोर्टर से बात करिए, गोडाउन वाले से बात करिए, जो अकाउंट्स डिपार्टमेंट वो उनसे बात करिए, उनसे आपको सच्चाई एक अलग पॉइंट ऑफ व्यू मिल सकता है। केस को डिस्कस करेंगे और यहाँ पे आप बताएंगे, केस को डिस्कस करेंगे कि फ्रॉड होने के चांसेस है, इसलिए हमने ऑडिट प्रोसेस को मॉडिफाई करना चाहिए, test of control, substantive audit procedures, computer से ऑडिट टेक्निक्स ज्यादा लगानी चाहिए। Guys, Param question bank is the only question bank जिसमें हम लोगों ने आंसर्स को और बेहतर बनाया। तीन से चार मार्क के लिए कैसे आपको, तीन से चार मार्क आपको कैसे मिले, वो आपको बताया गया यहाँ पे। तो आपको यहाँ पे पहले अनयूजुअल एक्टिविटी की बात करनी पड़ेगी, रिस्क दिख रही है उसके बारे में बात करनी पड़ेगी, और आपका रिस्पॉन्स क्या होगा। आपको ऑडिट प्रोसेस बढ़ाना पड़ेगा, चीजों को अल्टर करना पड़ेगा। एग्जाम्पल के तौर पे, एग्जाम्पल तो यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पे रेवेन्यू रिकॉग्निशन में प्रॉब्लम होता है तो हम कैसे एक्सटर्नल कंफर्मेशन से चीजों को कंफर्म करते हैं, नॉन फाइनेंस लोगों से बात करते हैं। केस डिस्कस करना पड़ेगा और बताना पड़ेगा जो ऊपर एग्जाम्पल थे उसके हिसाब से ऑडिट प्रोसेस बढ़ाए। It was a lovely case. Again risk of fraud मिले तो क्या करे, रिस्क ऑफ फ्रॉड मिले तो क्या करे, ये क्वेश्चन का क्रक्स था और आंसर का क्रक्स था क्या करना चाहिए। Come on come on guys, come on come on come on come on. चलिए ध्यान दीजिए, यहां पर स्टडी मटेरियल क्वेश्चन है वापस। सिचुएशन ऐसी है, सिचुएशन ऐसी है दोस्तों, सिचुएशन ऐसी है कि हम ऑडिट कर रहे हैं और हमको बहुत सारा suspected suspected fraud, suspected fraud या फिर एक्चुअल फ्रॉड मिल रहा है, सस्पेक्टेड फ्रॉड, एक्चुअल फ्रॉड मिल रहा है और एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं। एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस, बहुत ही बड़े लेवल के फ्रॉड मिल रहे हैं, बड़े-बड़े लोग इन्वॉल्व हैं, या फिर लोग हमसे कोऑपरेट नहीं कर रहे, हमको इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहे, हम बहुत अनकंफर्टेबल हो गए, घबरा गए देख करके इतने बड़े-बड़े फ्रॉड है, उसको बोलते हैं एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस। तो ऐसे इसमें हमने क्या करना चाहिए, ऐसे इसमें हमने क्या करना चाहिए, 240.440, 240.440, 240.440, 240.440, 240.440, 440। सर ये क्या है? टाइटेनियम बुक में कॉन्सेप्ट नंबर है हर जगह पे, ठीक है, टाइटेनियम बुक में कॉन्सेप्ट नंबर है, तो यहाँ पे उसके पॉइंट्स देके रखे हैं, ठीक है। आपको तीन मुद्दों पे बात करनी है, तीन मुद्दों पे आपको बात करनी है, तीन मुद्दों पे आपको बात करनी है। देखो ऐसे ही पॉइंट्स आपके दिमाग में होना चाहिए। आपको बोलना चाहिए कि असाइनमेंट के अंदर, कोई भी ऑडिट असाइनमेंट के अंदर you may come across fraud and suspected fraud, fraud, suspected fraud, unusually बहुत हाई लेवल के बड़े फ्रॉड हो सकते हैं, बड़े-बड़े लोग इन्वॉल्व हो सकते हैं, हो सकता है लोग आपके साथ में कोऑपरेट नहीं करो, एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं। सबसे पहले आराम से बैठ के आपको सोचना है इसके बारे में आपको किसी को रिपोर्ट करने की जरूरत है क्या, क्या आपको आरबीआई को बताने की जरूरत है, क्या आपको आरओसी को बताने की जरूरत है, क्या आपको गवर्नमेंट को बताने की जरूरत है, जिस जिसको बताने की जरूरत है फ्रॉड कि भाई सस्पेक्टेड फ्रॉड, एक्चुअल फ्रॉड की इंफॉर्मेशन मिल रही है, लॉ रूल्स रेगुलेशंस पढ़ो, जिन जिनको बताने की जरूरत है बता डालो। फिर आराम से बैठ के सोचो क्या मुझे विड्रॉ करने की जरूरत है क्या, am I suppose to withdraw? भाई ये तो बहुत सीरियस इशू है, भाई ये तो बहुत, ये तो बहुत बड़ा इंटीग्रिटी इशू है, ये तो बहुत बड़ा नॉन कंप्लायंस है, ये तो बहुत बड़ा इलीगल एक्टिविटी है, मेरा क्या इनके ऊपर विश्वास खत्म हो चुका है क्या? आराम से बैठ के सोचना चाहिए कि क्या मैंने विड्रॉ करना चाहिए। अगर विड्रॉ करने के बारे में सोचो तो आपको रीजंस एक्सप्लेन करने पड़ेंगे, कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को, सेबी को, आरओसी को, सबको रीजंस आपको बताने पड़ेंगे। और विड्रॉ करने के बाद में आपको लोगों को रिपोर्ट करना पड़ेगा कि मैं विड्रॉ कर चुका हूं।
ठीक है, तो आपको तीन चीजों के बारे में बात करना है। फ्रॉड या सस्पेक्टेड फ्रॉड मिले, बड़े लेवल के एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं। फ्रॉड के बारे में किस किस को बताना उसके बारे में सोचो। फिर तीसरी बात, आपको विड्रॉल, विड्रॉल के बारे में सोचना पड़ेगा, विड्रॉ करूँ या नहीं करूँ। अगर विड्रॉ करूँ, अगर विड्रॉ करूँ तो आपको रीजंस के बारे में बताना पड़ता है, रीजंस के बारे में। देखो विड्रॉल के तीन पॉइंट है, और फिर विड्रॉल करने के बाद, रिजाइन करने के बाद किस किस को रिपोर्ट करूँ वो भी सोचना पड़ता है। ऐसे मुद्दे याद रहने चाहिए, तब जाके आंसर आप लिखोगे कि फ्रॉड, सस्पेक्टेड फ्रॉड के बारे में बात करना पड़ेगा, फ्रॉड रिपोर्टिंग के बारे में बात करना पड़ेगा, विड्रॉल के बारे में मुझे बात करना पड़ेगा। तीन मुद्दों के बारे में बात करो, बात बन जाएगी दोस्तों। आइए नाउ, अरे भाई टेंशन मत लो, जितना मैं बता रहा हूं उसको टेंशन मत लो, जितना मैं बता रहा हूं, जितना मैं बता रहा हूं उसको एब्जॉर्ब करते जाओ। वही बोला ना, पॉजिटिव एटीट्यूड चाहिए। कुछ लोग रहेंगे जो प्रोसेस को एंजॉय करेंगे, कुछ लोग रहेंगे जो प्रोसेस को एंजॉय करेंगे, कुछ लोग रहेंगे जो प्रोसेस में टेंशन ले लेंगे। ठीक है, इसमें से आने के चांसेस बहुत ज्यादा है दोस्तों, जो मैं बता रहा हूं उसमें से आने के चांसेस बहुत ज्यादा है। तो टेंशन मत लो यार, टेंशन मत लो, जो मिल रहा है उसको एंजॉय करके पढ़ो, एंजॉय द प्रोसेस गाइस। आइए भाई साहब, इतना प्यारा क्वेश्चन मैंने जिंदगी में नहीं देखा है, इतना प्यारा क्वेश्चन मैंने जिंदगी में नहीं देखा है। आइए, इतना प्यारा क्वेश्चन मैंने बोला मैंने जिंदगी में नहीं देखा, इतना प्यारा क्वेश्चन है। तड़प रहा है ये, मई 22 आरटीपी में आया था। क्या क्वेश्चन है, लवली एकदम, ठीक है, जोरदार क्वेश्चन है, दिल खुश कर दिया इंस्टीट्यूट ने क्वेश्चन पूछ के। आपको बता दूँ क्वेश्चन क्या है, ठीक है, आपको बता दूँ क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन ऐसा है कि एक कंपनी है, एक कंपनी है जिनका, जिनके बहुत सारे होटल्स वो ओन, ओन करते हैं, वहाँ से पैसा कमाते हैं, इनका एक स्ट्रीम हो गया। फिर ये लोग कुछ होटल्स मैनेज करते, सिर्फ मैनेजमेंट से पैसा कमाते हैं, ये एक स्ट्रीम हो गया। ये लोग टूरिज्म के पैकेजेस बेचते, ये एक स्ट्रीम हो गया। कॉर्पोरेट्स को एयरलाइन बुकिंग देते, ये एक स्ट्रीम हो गया। चार अलग अलग स्ट्रीम से पैसा कमाते, पैसा ही पैसा, पैसा ही पैसा, पैसा ही पैसा, ठीक है, पैसा ही पैसा कमा रहे, पैसे ही पैसा कमा रहे। और टीम क्या बोलती है? टीम ये बोलती है देखो इतने साल से हम ऑडिट कर रहे हैं, इतने साल से हम ऑडिट कर रहे हैं, कभी रेवेन्यू में कोई फ्रॉड नहीं मिला, कभी रेवेन्यू के अंदर कोई फ्रॉड, कभी रेवेन्यू के अंदर कोई, कभी रेवेन्यू के अंदर कोई फ्रॉड नहीं मिला, तो हम लोग रेवेन्यू में फ्रॉड रिस्क ये मार्क नहीं कर रहे। We are not, we are not marking revenue as a fraud risk area. Fraud risk वाला एरिया में नहीं मान रहे हम लोग, ठीक है, हम लोग नहीं मान रहे, फ्रॉड रिस्क वाला एरिया नहीं मान रहे। रेवेन्यू रिकॉग्निशन में इंटरनल कंट्रोल्स में कुछ प्रॉब्लम है तो थोड़ी ऑडिट प्रोसेस ज्यादा कर दी, इसको हम फ्रॉड रिस्क कभी नहीं मान, ऑडिट की टीम इसको फ्रॉड रिस्क नहीं मान रही है, ठीक है, कंट्रोल्स थोड़े वीक है तो वो लोग ऑडिट कर ले रहे, ऑडिट प्रोसेस कर ले। ऑडिट करने के बाद फ्रॉड मिल रहा है, 35 करोड़ का फ्रॉड मिल रहा है कि कंपनी के रेवेन्यू को डाइवर्ट किया गया, डाइवर्ट किया गया, कुछ पैसा सीईओ ने, सीएफओ ने अपने, अपने ही अकाउंट में डाल दिया, अपने अकाउंट में डाल दिया। तो, आ, बड़ी प्यारी चीज है, धंधे को समझाया है, ऑडिट टीम के एटीट्यूड को समझाया है, उनके अप्रोच को समझाया है, और फ्रॉड मिल रहा है बाद में, बाद में फ्रॉड मिल रहा है वो बताया है, ऐसा बताया। क्या प्यारा क्वेश्चन है, अभी आपको जवाब कैसे देना है। आइए देखो, अगर आप इस तरीके से पॉइंट को दिमाग में भर सको, ठीक है, और मैं बता रहा हूं टेंशन मत लो दोस्तों, जितना मैं बता रहा हूं ऑडिट महासागर है, ऑडिट महासागर है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स ऑडिट एक बहुत बड़ा महासागर है, ठीक है, ऑडिट एक महासागर है। अब ये महासागर में से मैं जो आपको रास्ता दिखा रहा हूं, मैं जो आपको रास्ता दिखा रहा हूं वो रास्ते को फील कर लो, उतना आप उतना कर लो ना, उतना कर लो, अपने आप आगे का रास्ता बन जाएगा। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, आप परम क्वेश्चन बैंक कर डालो, 50% पेपर इधर से, स्टैम्प पेपर पे लिख के दो, 50% पेपर इधर से आने वाला है। परम क्वेश्चन बैंक कर डालो दोस्तों। आइए फटाफट फटाफट, नाउ नाउ देखिए, पहले आपको रेफरेंस देना है एसए 240 का, एसए 240 का रेफरेंस देना है, एसए 315 का रेफरेंस देना है, 330 का रेफरेंस देना है, ठीक है, सेक्शन 143 12 का रेफरेंस देना है, ठीक है, फ्रॉड रिपोर्टिंग। और एक काम करिए, मेरे मर्ज से और जाड़ दीजिए, कारों का भी रेफरेंस दे डालो, कारों का भी रेफरेंस दे डालो। आइए क्या करना है मैं आपको बताऊं। सबसे पहले एसए 240 की बात करनी है। एसए 240 में आई होप आप लोगों ने पढ़ा हो, ठीक है। कभी-कभी क्या है कि बच्चे प्रॉपर क्लास नहीं करते, प्रॉपर क्लास नहीं करते, ठीक है, प्रॉपर क्लास नहीं करते और वहां से दिक्कत हो जाती है। एसए 240 अगर आपने पढ़ा है तो वहां पे मैंने भी, अ, आपके मॉड्यूल के अंदर आखिरी में ये पॉइंट है, लेकिन बच्चों को बताया था जरूर ये पॉइंट, जो बच्चे मुझसे पढ़ चुके हो जानते होंगे। एक पॉइंट है, एसए 240 बोलता है, ये प्रिज्यूम करता, एसए 240 बोलता है auditor should always presume. Presume करना मतलब बिना कुछ देखे ऐसे ही आप प्रिजम्पशन हमेशा प्रिज्यूम कर लेना, प्रिजम्पशन ले लेना, हमेशा ऐसा बिना कुछ देखे समझे अज्यूम कर लेना कि रेवेन्यू रिकॉग्निशन के अंदर फ्रॉड रिस्क है, प्रिजम्पशन है, फ्रॉड रिस्क है। ऐसा मान लो कि रेवेन्यू रिकॉग्निशन के अंदर हमेशा फ्रॉड रिस्क रहती है। आप इस प्रिजम्पशन को रिब्यूट कर सकते हो, कैंसिल कर सकते हो, आप इस प्रिजम्पशन को रिब्यूट कर सकते हो, आप इस प्रिजम्पशन को रिब्यूट कर सकते हो, आप इस प्रिजम्पशन को कैंसिल कर सकते हो अगर आप ये प्रूव कर सको कि सिंगल स्ट्रीम से रेवेन्यू है और बहुत सिंपल तरीके से रेवेन्यू आता है। उन्होंने एग्जाम्पल भी दिया है कि भाई रियल एस्टेट का रेंट, रेंट का काम है, रेंट का काम है, 5 प्रॉपर्टी है, वो 5 प्रॉपर्टी से हमको रेंट आता है, दैट्स इट।
हर महीने पांच प्रॉपर्टी से रेंट आता है, दैट्स इट। एक ही स्ट्रीम है हमारा, उसमें हमारा बहुत सिंपल, हर महीने पांच रेंट की एंट्री पड़ती है, इसके अलावा कुछ भी नहीं होता दोस्तों। तो हम लोग इस प्रिजम्पशन को रिब्यूट कर सकते हैं, कैंसिल कर सकते हैं, नलीफाई कर सकते हैं, हम बोल सकते हैं कि आपको, ठीक है, कोई रेवेन्यू रिकॉग्निशन में कोई फ्रॉड रिस्क नहीं है, रेवेन्यू रिकॉग्निशन में फ्रॉड रिस्क नहीं है। यहाँ पे मैं केस डिस्कस कर रहा हूं। मैं नालायक है ऑडिट टीम, नालायक है ऑडिट टीम, नॉलेज नहीं है इन लोगों का ऐसे 240 का। फ्रॉड रिस्क यहाँ पे आइडेंटिफाई करना चाहिए था, फ्रॉड रिस्क आइडेंटिफाई करना चाहिए था, बोलना चाहिए था फ्रॉड रिस्क है। रिब्यूटल तो पॉसिबल ही नहीं है, रिब्यूटल तो पॉसिबल ही नहीं है। मल्टीपल स्ट्रीम्स में रेवेन्यू है, मल्टीपल स्ट्रीम्स के अंदर रेवेन्यू है, कॉम्प्लिकेशंस इन्वॉल्व है। क्या बात करते हो तुम लोग? ऑडिट टीम की हंड्रेड परसेंट गलती है, अच्छे से नहीं पढ़े ऑडिट, 240 बराबर नहीं पढ़े, रेवेन्यू रिकॉग्निशन के बारे में नहीं पढ़े, हाँ गलत बात। फिर आपको ऐसे 315, ऐसे 315 बोलता है about understanding entity and its environment, और रिस्क को निकालो दो लेवल पे, financial statement level, assertion level. Continuous process, ढेर सारी इंफॉर्मेशन इकट्ठा करते रहते हैं, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के बाद देखते रहते हैं कौन से कॉम्प्लेक्स एरियाज है, कौन से जजमेंट एरियाज है, प्रेशर एरियाज है, ठीक है, हम देखते रहते हैं और हम लोग न्यू इंफॉर्मेशन मिलने पर रिस्क को रिवाइज करते रहते हैं। हम पहले ढेर सारी इंफॉर्मेशन, ढेर सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं और कॉम्प्लेक्सिटीज, कॉम्प्लेक्सिटीज कहाँ पे, जजमेंट्स कहाँ पे, प्रेशर कहाँ पे, दो लेवल पर रिस्क निकालते हैं। जैसे जैसे इंफॉर्मेशन मिलती है, जैसे जैसे इंफॉर्मेशन मिलती है रिवाइज करते जाते हैं। किया है टीम ने, टीम ने देखा इंटरनल कंट्रोल सिस्टम्स में प्रॉब्लम है, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम्स में प्रॉब्लम है, टीम ने रिस्क को बढ़ाया है, बिल्कुल सही किया है, टीम ने रिस्क को बढ़ाया, बिल्कुल सही किया। 330, ठीक है, 330 बोलता है जैसे ऑडिट रिस्क मिले आपने रिस्पॉन्ड करना चाहिए। अगर आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल रिस्क मिलती है तो आपको ओवरऑल रिस्पॉन्स पूरे टीम को स्ट्रांग बनाना चाहिए, ओवरऑल रिस्पॉन्स पूरी टीम को आपको स्ट्रांग बनाना चाहिए, ठीक है। और आपको अगर असर्शन लेवल पे रिस्क मिले, अगर आपको असर्शन लेवल पे रिस्क मिले तो आपको टेस्ट ऑफ कंट्रोल्स और आपको सब्सटैंटिव ऑडिट प्रोसेस परफॉर्म करना चाहिए। और जैसे जैसे रिस्क बढ़ती जाए ऑडिट प्रोसेस को आपको बढ़ाते जाना चाहिए। टीम ने यह भी किया है, टीम ने 315 के हिसाब से 315 फॉलो किया है, 330 भी फॉलो किया है। और ये फ्रॉड मिल रहा है, ठीक है, आप प्लस कारो भी कर दीजिए। फ्रॉड के बारे में रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी, 35 करोड़ का फ्रॉड है, 1 करोड़ इसके ऊपर का फ्रॉड है तो आप बताइए ऑडिट कमेटी के पास जाना पड़ता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स 2 दिन के अंदर, और फिर उसके बाद में आपको 45 दिन के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाना पड़ता है, उसके बारे में आप समझाइए। देखो ये रिवीजन है और फास्ट में करवा रहा हूं ताकि ये वीडियोस ज्यादा इफेक्टिव मल्टीपल बार आप कर सको।
तो यहां पे आपको बताना था भाई साहब 240 की मॉकरी कर दी उन्होंने, सत्यानाश कर दिया 240 का। हाँ, 315 और 330 को बराबर फॉलो किया और फ्रॉड रिपोर्टिंग नहीं की है, फ्रॉड रिपोर्टिंग करनी, करनी पड़ेगी। और कारों में भी, कारों में क्लॉज नंबर 11 है, वहां पर भी फ्रॉड के बारे में बताना पड़ेगा। तो ऑडिट टीम की धज्जियां उड़ानी पड़ेगी, 240 बराबर नहीं लगाया उसको लेकर, दो सौ चालीस, 240 बराबर नहीं लगाया उसको लेकर हमको बात करनी पड़ेगी, ठीक है। आइए दोस्तों, तो आपका बहुत ही प्यारा, आपका बहुत प्यारा, आपका बहुत ही लवली, बहुत प्यारा, बहुत ही लवली था, ठीक है, ये क्वेश्चन जिसके अंदर 3 स्टैंडर्ड्स और 2 चीजों का रेफरेंस है। अच्छा, बच्चे बहुत टेंशन में आते हैं, सर इतने मल्टीपल रेफरेंस मेरे को कैसे पता चलेगा? अरे लोड मत लेना भाई, मल्टीपल रेफरेंस वाले क्वेश्चन पहले एमटीपी आरटीपी में आते हैं, मल्टीपल क्वेश्चन मल्टीपल चीजों वाले क्वेश्चन पहले एमटीपी आरटीपी में आते हैं भाई, पहले एमटीपी आरटीपी में आते हैं। बच्चे टेंशन ज्यादा लेते हैं और काम रह जाता बाजू में, काम बाजू में रह जाता। अरे इतना तो कर ले पहले, मैं आपको बता रहा हूं, जितना मैं बता रहा हूं उतना कर ले, परम कर ले, ठीक है। इतना तो अच्छा कॉन्सेप्चुअली, कॉन्सेप्चुअली क्वेश्चन समझ ले, इतने कॉन्सेप्चुअली आंसर में क्या लिखना इतना समझ ले, कुछ क्वेश्चन की राइटिंग प्रैक्टिस कर ले, बस इतना तो कर पहले। उसके आगे का रास्ता भी तेरे को बताऊंगा ना, तो चिंता क्यों करता है, आगे का रास्ता भी मैं तेरे को बताऊंगा, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए। चलो last question for the day, last question for the day, आखिरी क्वेश्चन, अ, आज के लिए कि थोड़ा सा क्लास एक्सटेंड करके 250, 250 और उसके बाद में 299 भी है, फिर 402 भी है, ठीक है। इतना हो पाएगा क्या? चलो 240 खत्म कर देता हूं मैं, 240 खत्म कर देता हूं, 240 खत्म कर देता हूं। 240 का तो ये आखिरी क्वेश्चन है, ये 240 का आखिरी क्वेश्चन है, ठीक है। आइए, अब ये क्वेश्चन सिलेक्ट क्यों हुआ है? अगर आपको पता होगा, हम लोगों ने सबसे पहले लिस्ट ली सारे नए स्टडी मटेरियल क्वेश्चन, फिर जो भी क्वेश्चन 7 या ज्यादा बार रिपीट हुए वो लिए, फिर 4 अटेम्प्ट के एमटीपी आरटीपी, पिछले 4 अटेम्प्ट के एमटीपी आरटीपी, इस अटेम्प्ट का अभी तक नहीं लिया क्योंकि लेटेस्ट अभी आया वो नहीं लिया, वो अलग से करवा दूंगा, उसमें कुछ नया है तो वो करवा दूंगा, चिंता मत करो। और उसके बाद में एमटीपी, 4 अटेम्प्ट के एमटीपी आरटीपी वो लेने के बाद में 6 अटेम्प्ट के क्वेश्चंस डिलीट मारे, तब जाके रिफाइंड, तब जाके रिफाइंड लवली लिस्ट बनी है, प्यारी लिस्ट बनी हुई है। आइए, अब यहां पर ऐसा है कि कंपनी के अंदर हुआ है फ्रॉड, ठीक है, कंपनी के अंदर फ्रॉड का सस्पिशन है, पॉसिबल फ्रॉड है। फ्रॉड के लिए उन्होंने स्पेशल इन्वेस्टिगेशन करवाया, लेकिन वो स्पेशल इन्वेस्टिगेशन की कॉपी हमको नहीं दे रहे, ये एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस है।
ये एक्सेप्शनल सरकम कंपनी के अंदर फ्रॉड हुआ है, उन्होंने इन्वेस्टिगेशन कराया है, स्पेशल ऑडिट रिपोर्ट है और वो हमको नहीं दे रहे। जब भी सस्पेक्टेड फ्रॉड, एक्चुअल फ्रॉड बहुत बड़े लेवल का होता है, बहुत बड़े-बड़े लोग इन्वॉल्व होते हैं, लोग बराबर कोऑपरेट नहीं करते, तो उसको एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस डिक्लेयर किया जाता है। कोई लोड नहीं लेना है। अच्छा, हमने उनको बोला रिटर्न रिप्रेजेंटेशन दे दो, रिटर्न रिप्रेजेंटेशन दे दो, तो भाई साहब रिटर्न रिप्रेजेंटेशन भी नहीं दे रहे। They are not giving written representation also. तो आपको, आपको बताना पड़ेगा दोस्तों, पहले आपको रेफरेंस देना पड़ेगा, आपको रेफरेंस देना पड़ेगा। 240 लगता है, 580 लगता है, सेक्शन 143 12 लगता है, कारो लगता है। मैं आपको बता रहा हूं 240 के साथ में ये तो दो कॉम्प्लीमेंट्री है, हर जगह पे आ ही जाते, इसमें इतना लोड क्या लेना, समझना क्या। 240 के साथ में 143 12 और कारा तो, कारो तो कॉम्प्लीमेंट्री है। आपको अभी जो हम डिस्कस करके आए पूरा आपको एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस अभी डिस्कस करके आए थे, वही समझाना आपको। फ्रॉड, सस्पेक्टेड फ्रॉड के बारे में बोल रहे हैं, फिर फ्रॉड मिलने के जो बहुत बड़ा फ्रॉड है उसके बारे में आपको रिपोर्टिंग के बारे में बोलना है, विड्रॉल के बारे में, विड्रॉल के 3 पॉइंट है। विड्रॉल करना क्या सोचो, ठीक है, अगर आपने सोचा विड्रॉ करना है तो आपको लोगों को रीजंस बताने पड़ेंगे, वो उसके बारे में सोचो, और विड्रॉ करने के बारे में उसको भी रिपोर्ट करना पड़ेगा, उसके बारे में भी सोचो, ठीक है। विड्रॉ करने के बारे में सोचो, उसके रीजंस के बारे में रीजंस बताने पड़ेंगे वो सोचो, और रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी वो भी आप सोचो। 4 पॉइंट अभी हम पढ़कर आए। एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस डिक्लेयर करना पड़ेगा। अगर वो रिफ्यूज करते रिटर्न रिप्रेजेंटेशन तो पहले 3 बातें डिस्कस करो, समझाओ माननीय महोदय रिटर्न रिप्रेजेंटेशन बहुत सिंपल चीज है, कोई बड़ी बात नहीं है, रेगुलरली सब जगह लगा जाता है, आप भी हमको दे दीजिए, प्लीज दे दीजिए, डिस्कस करिए। नहीं मान रहे वो, भाई ये दाल में कुछ काला है, री इवैल्यूएट द इंटीग्रिटी, ये लोग भरोसेमंद लोग है कि नहीं, इन पे विश्वास करे या ना करे, ये लोग मान नहीं रहे यार मेरी बात। Reevaluate the integrity, take appropriate action. Appropriate action depending on the situation हो सकता है, हो सकता है हम बहुत सारी ऑल्टरनेटिव प्रोसीजर्स परफॉर्म करें, हो सकता है बहुत सारा एक्सटर्नल कंफर्मेशन लेने की कोशिश करें, या फिर हमारा हो सकता है विश्वास बहुत कम, ठीक है, हम मॉडिफाई करने के बारे में सोच सकते हैं, हम विड्रॉ करने के बारे में सोच सकते हैं, we can think about withdrawal also. Appropriate action में बहुत सारी चीजें होती हैं। यहाँ पे मेहनत ज्यादा करने की कोशिश करेंगे, मेहनत ज्यादा करने की कोशिश करना, हो सकता है ज्यादा मेहनत करे, हो सकता है एक्सटर्नल कंफर्मेशन ये सब करने के बारे में सोचे, हो सकता है विड्रॉ करने के बारे में सोचे, ऐसा भी हो सकता है। फ्रॉड रिपोर्टिंग के बारे में बात करो, कारो क्लास नंबर 12 केस डिस्कस करो पूरा डिटेल में, ठीक है। कंक्लूजन में विड्रॉ, कोऑपरेशन नहीं है, विड्रॉ करने के बारे में 240 के हिसाब से भी विड्रॉ करने के बारे में सोच सकते हैं, 580 के हिसाब से विड्रॉ करने के बारे में सोच सकते हैं। फ्रॉड रिपोर्टिंग, कारो रिपोर्टिंग हमको करनी पड़ेगी।
दोस्तों यहाँ पे हम लोग रुकते हैं, लेट्स वेट हियर। बहुत प्यारा सेशन था, कमाल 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 धमाल धमाल की हम लोगों ने बहुत सारे केसेस किए, ठीक है। फिर से मैं आपको बता दूं, आपसे दो चीजें एक्सपेक्ट करता हूं, लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर दीजिए, वो तो है ही, और प्यारे प्यारे दूसरा, ठीक है, प्यारे प्यारे कमेंट्स, कमेंट्स आपके, आपके प्यारे कमेंट्स, आपके प्यारे रिव्यूज, वीडियो रिव्यूज का मैं जरूर जरूर मैं वेट करूंगा। आज का सेशन यहाँ पे खत्म करते हैं। एक घंटे बाद लगभग हम लोग इंग्लिश में सेम सेशन को शुरू करेंगे। Will start with the new session, हम लोग नए सेशन को शुरू करेंगे। Bye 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 bye.